तो सबसे पहले अगर हम सॉल्यूशन की बात करते हैं तो हम सॉल्यूशन वर्ड से हमें क्या समझ आता है, व्हाट इज सॉल्यूशन, क्या है सॉल्यूशन? अभी हम इस चैप्टर में बच्चे सॉल्यूशन के बारे में अगर बात कर रहे हैं तो solution is a homogeneous mixture. सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हम यहाँ पर हर बार होमोजेनस मिक्सचर की बात करेंगे, कभी भी हेट्रोजेनस मिक्सचर की बात नहीं करेंगे। होमोजेनस मिक्सचर यानी कि कभी भी कोई भी डिफरेंट लेयर नहीं होगी, आपका जो भी सल्यूट होगा वो सोल्यूशन के जो सॉल्वेंट है उसके अंदर कंप्लीटली सॉल्युबल होगा, राइट? यस। तो सबसे पहली और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात is a solution is a homogeneous mixture of two or more than two components. अब यार अगर आप एक सोल्यूशन की बात करते हो तो मैम उसमें मेजर दो कंपोनेंट्स होते हैं। क्या होते हैं? मेजर दो कंपोनेंट्स होते हैं, राइट? यस। तो चलो उन दो कंपोनेंट्स की बात करते हैं बच्चे। अगर आप उन दो कंपोनेंट्स की बात करते हो तो एक को कहते हैं सॉल्वेंट और एक को कहते हैं सल्यूट, एक को कहते हैं सॉल्वेंट एंड एक को कहते हैं सल्यूट। यस। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या सिर्फ दो ही कंपोनेंट्स होते हैं? क्या हमेशा सिर्फ दो ही कंपोनेंट्स होंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। आपके सोल्यूशन में दो से ज्यादा भी कंपोनेंट्स होते हैं। अब उनमें से सल्यूट कौन है और सॉल्वेंट कौन है वो हमें जाना है, राइट? यस। तो फटाफट इसे पढ़ लो, a solution has only one solvent, पता चल गया, राइट? यस। हमेशा आपके पास में बेटा सॉल्वेंट एक होगा, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो that it will be always one, ठीक है, it will be always one. अब मैम ये हमें ऐसे समझ नहीं आता, आप एग्जाम्पल के साथ समझाओगे ना फिर समझ आएगा। तो एग्जाम्पल किसका लेना है? चाय पीते हैं सब, चाय सबको पसंद है, यस मैम। तो जब आप चाय बनाते हो बच्चे तो उसमें क्या होता है? मिल्क होता है, यस मैम, मिल्क लिया बच्चे आपने। अब उस मिल्क में आप क्या डाल रहे हो? चीनी डाल रहे हो, आप शुगर डाल रहे हो, आप मिक्स कर रहे हो शुगर को, यस। तो जो मिल्क है बच्चे वो क्या है आपका? वो आपका सॉल्वेंट है, क्योंकि आपने दूध बहुत ज्यादा लिया है, ठीक है, और थोड़ी सी चीनी उसमें डाल रहे हो अपने टेस्ट के हिसाब से, वो क्या है? सल्यूट है। इसी तरह से एक और एग्जाम्पल लेते हैं, नींबू पानी सबको पसंद है यार, यस। तो नींबू पानी में क्या होता है मैम? हम पानी लेते हैं और उसके अंदर शुगर डालते हैं, यस बेटा। तो जब आपने पानी लिया तो पानी आपका सॉल्वेंट हुआ, और जो शुगर डाली, जो चीनी डाली, वो क्या है? वो बेटा आपका सल्यूट है। तो मैम यहाँ तो एक सॉल्वेंट और एक सल्यूट था, क्या एक और सल्यूट हो सकता है? बिल्कुल। नमक डालते हो? यस मैम। तो नमक क्या है? वो भी एक सल्यूट है। तो यानी कि बच्चे जब भी सोल्यूशन को डिफाइन करोगे तो हमेशा बोलना कि सॉल्वेंट एक होगा बट सल्यूट एक से ज्यादा हो सकते हैं। ऐसा तो नहीं हो सकता कि दो अलग-अलग पानी ले लिए या तीन अलग-अलग पानी ले लिए, नहीं मैम, पानी तो एक ही सॉल्वेंट होगा, उसके अंदर सल्यूट हम अलग-अलग डाल सकते हैं, राइट? यस।
तो a solution has only one solvent but one or more than one solute. Clear? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बच्चे, अब मैम अगर अलग अलग सॉल्वेंट, अलग अलग सल्यूट होंगे तो मैम उनका नाम भी तो अलग अलग होगा। यस बच्चे, तो अब आपको मुझे इन सबके नाम बताने हैं, ठीक है? नाम बताना फटाफट, साथ के साथ बताना। अगर बेटा सॉल्वेंट तो मैम एक ही होगा, अगर सल्यूट भी एक होता है, अगर सल्यूट भी एक होता है तो बताओ उस तरह के सोल्यूशन को क्या बोला जाता है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ क्या बोला जाता है, जल्दी बताओ बच्चा क्या बोला जाता है? मैम उसे बोला जाता है बाइनरी सॉल्यूशन। क्या बोला जाता है? Binary solution. सिमिलरली सॉल्वेंट तो अभी भी एक ही होगा। सेकंड केस लेते हैं, सॉल्वेंट तो अभी भी एक होगा लेकिन सल्यूट दो हो जाएँगे। तो अगर आपके सल्यूट दो हो जाए और सॉल्वेंट एक हो तो उसे क्या नाम बोला जाएगा बच्चे? क्या बोला जाएगा बताओ? मैम इसे बोला जाएगा टर्नरी सॉल्यूशन। क्या कहा जाएगा? Ternary solution. Clear? Yes. आगे बढ़ते हैं यार, आगे बढ़ते हैं। आगे अगर मैं बोलूं अगेन बच्चा सॉल्वेंट एक और है लेकिन सल्यूट इस बार आपके पास तीन है, यू हैव थ्री सल्यूट, तो क्या नाम बोला जाएगा? जल्दी बताओ क्या नाम बोला जाएगा? मैम नाम बोला जाएगा quaternary solution. Quaternary solution, right? Yes, perfect. तो इस तरीके से आपके नंबर ऑफ सल्यूट्स बदलते हैं, सॉल्वेंट हमेशा एक रहता है एंड उसी के अकॉर्डिंग आप नाम देते रहते हैं। बहुत ही बढ़िया बच्चे, बहुत ही बढ़िया, मजा आ गया, राइट? यस। तो यस, अगर बेटा कभी भी in fact most of the cases में अगर आपको नहीं बताया हुआ कि कितने कंपोनेंट्स हैं, कितने कंपोनेंट्स हैं, तो हमेशा क्या कंसिडर करना है? बाइनरी सॉल्यूशन। हमेशा कंसिडर करना है बाइनरी सॉल्यूशन। एक सल्यूट होगा, एक सॉल्वेंट होगा, राइट? यस, परफेक्ट, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम बात करें सोल्यूशन की, तो बेटा सोल्यूशन में सॉल्वेंट और सल्यूट का रोल क्या होता है इसको समझते हैं। जब भी आप किसी सल्यूट की बात करते हो तो सल्यूट आपका रिएक्टिव पार्ट होता है और जो सॉल्वेंट होता है वो सिर्फ एक मीडियम प्रोवाइड करता है। मैम इसका मतलब नहीं समझ आया, मैं हूं ना, मैं समझाती हूँ। क्या होगा बेटा, सोचो पानी है, यस मैम, तो पानी एक मीडियम प्रोवाइड करेगा। अब अगर आप उसमें शुगर डालते हो तो आपको स्वीट टेस्ट आता है, आपको मीठा टेस्ट आता है, यस मैम। अगर आप उसी पानी के अंदर, उसी पानी के अंदर सॉल्ट डाल दो, यानी कि एक अलग टाइप का सल्यूट डाला, तो क्या होगा मैम? तो फिर डिफरेंट टेस्ट आएगा, नमकीन टेस्ट आएगा, यस। यानी कि बच्चे आपका जो सल्यूट है वो टेस्ट डिसाइड कर रहा है ना, वो आपका रिएक्टिव पार्ट है। सॉल्वेंट क्या कर रहा है? वो तो सिर्फ एक मीडियम प्रोवाइड कर रहा है मैम। रिएक्टिव पार्ट कौन है? सल्यूट। तो यही लाइन आपके सामने लिखी है that solute is the reactive part and solvent provides the medium for the reaction, right? Yes, the amount of solute in a solution is represented by the concentration of solution.
यहां से हम एक अलग जगह पर जा रहे हैं, यानी कि अब आप ये डिस्कस करने वाले हो कि एक सोल्यूशन के अंदर कितना सॉल्यूट डला हुआ है। बेटा जैसे कि अगर मैंने आपको बोला कि आपके पास में एक कंटेनर है एंड let us से कि इस कंटेनर के अंदर आपके पास वन लीटर, वन लीटर वाटर है, ठीक है। अब आपने इस वन लीटर वाटर के अंदर let us से टू मोल्स NaCl डाला है, आपने टू मोल्स NaCl डाला है, तो ये है तो एक ही तरह का सोल्यूशन, यस मैम, लेकिन बेटा आप इसको अलग-अलग तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हो। कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो कि कितना ग्राम NaCl कितने, अ, मिलीलीटर्स ऑफ वाटर में डला, या फिर कितने मोल्स आपके सोल्यूट कितने लीटर्स ऑफ वाटर में डले। यानी कि बात तो इसी सोल्यूशन की कर रहे हो, बात तो हर बार इसी सोल्यूशन की कर रहे हो, बट कॉन्सेंट्रेशन टर्म बदल गई है। यानी कि जो हम कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ने वाले हैं वो हम एक ही सोल्यूशन की पढ़ेंगे, लेकिन अलग-अलग तरह से उन्हें कैसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे, राइट? यस मैम, क्लियर है बच्चा? क्लियर है मैम, राइट? आगे बढ़ते हैं। अब अगर आप कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स की बात करते हो तो concentration term it is measured as amount of solute in the solution, कितना सॉल्यूट आपके सोल्यूशन में प्रेजेंट है। परफेक्ट, आगे बढ़ो। फर्स्ट जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म होता है that is your molarity. Molarity एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेंट्रेशन टर्म है जो हर जगह यूज होने वाला है, राइट? तो सबसे पहले मोलैरिटी की बेसिक डेफिनेशन पढ़ते हैं। मोलैरिटी क्या होता है कि भाई कितने मोल्स आपके कितनी लीटर ऑफ वॉल्यूम जो आपका सोल्यूशन है उसके अंदर प्रेजेंट है। यानी कि अगर मैंने आपको बोला that I have one litre of solution और इसके अंदर मैंने टू मोल्स NaCl डाला है, तो यानी कि NaCl की मोलैरिटी कितनी है? एक लीटर सोल्यूशन में बेटा कितने मोल सोल्यूट डलता है, दैट इज योर मोलैरिटी। तो मैम यहां पर हमारी जो मोलैरिटी हो जाएगी दैट वुड बी टू मोलर। तो ये बेसिक डेफिनेशन है, इसे पहले पढ़ लेते हैं। It is the number of moles of solute present per litre of the solution. Okay ma'am, आगे बढ़ो बेटा। आगे अगर मैं आपको बोलूं कि फॉर्मूला लिखना है आपको मोलैरिटी का, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा मैम? इट विल बी, इसे कैपिटल एम से रिप्रेजेंट किया जाता है, and this will be moles of solute, कितने मोल्स ऑफ सोल्यूट हैं divided by volume of solution in litres. तो ये तो बेटा एक बेसिक फॉर्मूला बन गया, ठीक है मैम, इतना हमें आता है, इतना आपको आता है। आगे अगर आपको इंफॉर्मेशन दी हो और उसे डिकोड करना हो, अगर आपको किसी सोल्यूशन की मोलारिटी दी है उसे डिकोड करना है तो कैसे करेंगे, चलो देखते हैं। अगर मैंने आपको बोला that you have three molar aqueous NaOH solution, तो बेटा इसको कैसे डिकोड करेंगे? फटाफट कमेंट सेक्शन में बच्चे बताएंगे, फटाफट कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे। यस यस, चलो कैसे करेंगे? इसे बोलेंगे मैम वी हैव थ्री मोल्स, हमारे पास तीन मोल ऑफ NaOH है, किसमें बेटा? वन लीटर सोल्यूशन में, वन लीटर सोल्यूशन में। तो जब भी किसी इस तरह की इंफॉर्मेशन दी हो तो उसे डिकोड कैसे करना है? You have three moles of NaOH, in 1 litre of solution. अब यहाँ से आप डिकोड करके हजार अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में इनको कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट? यस, आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो मैम ने बोला let us say you have 2 molar NaOH solution, तो इसको भी आप इसी तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब जो इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहाँ पर बताना चाहती हूँ वो क्या है, दैट जब भी बेटा एक्वस वर्ड लिखा होगा, जब भी एक्वस वर्ड लिखा होता है तो इसका मतलब क्या है मैम? इसका मतलब है that your solvent is water. आपका सॉल्वेंट क्या है? पानी है। हमेशा जहाँ भी एक्वस वर्ड लिखा हो remember your solvent is water. Clear है? यस मैम, राइट, परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़े, आगे बढ़े, यस मैम, मल्टीप्लाई कर दो। सिमिलरली बेटा अगर आपने मोलारिटी को समझा है तो अब मोलालिटी में कोई दिक्कत नहीं आएगी। मोलालिटी में क्या होगा, ले लो भाई 1 केजी ऑफ सॉल्वेंट। क्या ले लो? 1 केजी ऑफ सॉल्वेंट। इस बार क्या लेना है बेटा? सॉल्वेंट लेना है। ये ध्यान रखना कि मैम सॉल्वेंट लेना है, सोल्यूशन नहीं लेना है, राइट? यस। अब इसके अंदर आपको लेट अस से 2 मोल्स आपने डाल दिया, फिर से NaCl, तो यानी कि मैम 1 केजी सॉल्वेंट के अंदर कितने मोल्स ऑफ सॉल्यूट डाल सकते हैं, उसे कहा जाता है उसकी मोलालिटी, और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है बेटा स्मॉल एम से, इसको रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एम से, राइट? यस। तो अब अगर हम इसका फॉर्मूला लिखें, अब अगर हम इसका फॉर्मूला लिखें तो क्या फॉर्मूला होगा, चलो देखते हैं। Let us write the formula. Molality would be equal to moles of solute, moles of solute, तो moles of solute divided by mass of solvent. Mass of, बेटा ध्यान रखना है इस बार सॉल्वेंट है, सोल्यूशन नहीं है, और ये किसमें होगा? केजी में होगा, और ये किसमें होगा? केजी में होगा। तो यानी कि इस बार हमें मास ऑफ सॉल्वेंट लेना है केजी के अंदर। परफेक्ट, यस। तो चलो अब एक इंफॉर्मेशन को डिकोड करना है, अब एक इंफॉर्मेशन को डिकोड करना है। If you are given 3 molal aqueous NaOH solution, तो जल्दी से डिकोड करो इस इंफॉर्मेशन को बच्चे, जल्दी से डिकोड करो, राइट? यस, परफेक्ट, करो करो, डिकोड करो यार, डिकोड करो इस इंफॉर्मेशन को। मैम अगर हम इसे डिकोड करेंगे, this means that we have 3 moles of NaOH। आपका सल्यूट क्या है यहाँ पे? NaOH। Yes ma'am, you have 3 moles of NaOH and it is present in 1 kg of solvent. Yes ma'am, 1 kg of solvent. Perfect. अब अगर मैं आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछूँ कि यार सॉल्वेंट कौन सा है, सॉल्वेंट कौन सा है? मैम एक्वस लिखा है ना, एक्वस लिखा है, यस। तो यहाँ पर आपका सॉल्वेंट जो है वो क्या है बच्चा? वाटर है। H2O is your solvent and 3 moles of NaOH, यानी कि NaOH क्या है आपका सल्यूट। अब यार सल्यूट के मोल्स हैं तो सल्यूट का मास निकाल सकते हैं, सॉल्यूशन सॉल्वेंट का मास है तो हम सॉल्यूशन का भी मास निकाल सकते हैं। हमें पता है that mass of solution is equal to mass of solute plus Mass of solvent, right? Yes, तो यानी कि जब आप एक इंफॉर्मेशन को डिकोड कर लोगे तो आप हजार तरह के डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज निकाल सकते हैं, right? Yes, perfect, okay, very good बेटा, बहुत ही बढ़िया। विच इज बेटर, अब कोई बोल दे विच इज बेटर, तो यार बेटर वेटर कुछ नहीं होता है, आपको टेम्परेचर डिपेंडेंस देखनी होती है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि मोलैरिटी और मोलैलिटी में से टेम्परेचर डिपेंडेंस किसकी ज्यादा है, अगर आप मोलैलिटी की बात करते हो तो इसके अंदर सारे के सारे मास के टर्म्स हैं, इसलिए हम बोलते हैं दैट मोलैलिटी इज टेम्परेचर इंडिपेंडेंट। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है बेटा। तो मोलैलिटी जो होती है वो आपकी टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होती है, लेकिन अगर मोलैरिटी पूछ लेंगे तो फिर वो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट नहीं होती क्योंकि उसमें वॉल्यूम का टर्म आता है, राइट? यस, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, कोई बात नहीं, perfect. Next concentration term is mass by volume percentage. तो बेटा अब हम परसेंटेज की बात कर रहे हैं, तो mass by volume percentage, mass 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 by mass percentage, इन सब में एक चीज याद रखना, मास को लेना है हमेशा ग्राम्स में, वॉल्यूम को लेना है हमेशा मिलीलीटर, हमेशा, राइट? यस, तो अगर आप यहाँ पर मास बाय वॉल्यूम परसेंट की बात करेंगे तो हम कैसे बोलेंगे, बहुत सिंपल है यार। सबसे पहले हम मास बाय वॉल्यूम का फॉर्मूला लिख देते हैं। Mass by volume percentage will be equal to mass of solute, आपका जो भी सल्यूट का मास है किसमें बेटा, ग्राम्स में, divided by volume of solution in millilitres into hundred, क्योंकि परसेंट है तो आउट ऑफ हंड्रेड आपसे पूछा गया है, राइट? तो जो भी मास होगा सल्यूट का ग्राम्स के अंदर उसे डिवाइड कर देना सोल्यूशन की वॉल्यूम से जो मिलीलीटर्स में हो। अब हम कुछ इंफॉर्मेशन डिकोड करने वाले हैं। यस मैम, जैसे अभी तक हम करते आ रहे हैं। तो अगर आपसे कोई पूछ ले that you have twenty percent mass by volume, again बच्चा एक्वस NaOH solution, तो आप इसको कैसे डिकोड करोगे, कैसे करेंगे ma'am? This means that you have twenty grams of NaOH and it is present in hundred, hundred milliliters of solution, right? तो हमेशा परसेंट की बात की है तो यानी कि हर बार हंड्रेड में से निकालना है, हमेशा हंड्रेड में से निकालना है, ठीक है? यस, परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चा। इसी तरह से सारी की सारी इंफॉर्मेशन को खुद से डिकोड करो, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, राइट? सिमिलरली अब आ गया मास बाय मास परसेंट। तो जैसे मास बाय वॉल्यूम निकाला सेम उसी तरह से मास बाय मास परसेंट निकालना है। तो मास बाय मास क्या होगा मैम? अगर आप मास बाय मास परसेंट की बात करोगे तो अब हमें कोई दिक्कत नहीं है, अब हम दो मिनट में निकाल देंगे, राइट? यस, क्या होगा बेटा? मास होगा सल्यूट का, मास होगा सल्यूट का ग्राम्स के अंदर, और यहाँ पर मास आ जाएगा सोल्यूशन का, किसके अंदर? फिर से ग्राम्स के अंदर, और आउट ऑफ हंड्रेड ही तो निकालना है यार, आउट ऑफ हंड्रेड ही तो निकालना है, निकाल जाएगा, राइट? तो it is the grams of solute present per hundred grams of your solution. तो अगर अब इंफॉर्मेशन डिकोड करनी हो twenty mass percent mass by mass, again बच्चा NaOH solution, तो क्या हो जाएगा? अब तो दो मिनट की बात है यार, दो मिनट की बात है मैम। ट्वेंटी ग्राम्स है आपके पास में NaOH और इस बार मैम मास बाय मास है, तो यानी कि हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन होगा, तो यहाँ पर आ जाएगा hundred gram solution, right? Yes. बस अब यार तुम कुछ भी दे दो, हम मोल्स निकाल लेंगे NaOH के, हम सोल्यूशन का मास निकाल चुके हैं, सॉल्वेंट का मास निकाल सकते हैं, और जिस भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म में इसे कन्वर्ट करना है कर सकते हैं, राइट? यस। तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में, तो इन सबको क्लियर करना है क्योंकि कल हम इन पे प्रैक्टिस करने वाले हैं, राइट? यस, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चे, क्लियर है? ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। Next is volume by volume. तो क्या आप मुझे मेहनत करनी है इसमें? आप हो ना यार, आप अभी कर दोगे। वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, तो ma'am volume by volume percent it will be जो भी वॉल्यूम होगी सल्यूट की, तो इस बार बेटा आप सल्यूट की वॉल्यूम को लेने वाले हो और वो भी मिलीलीटर्स में, डिवाइडेड बाय सोल्यूशन की वॉल्यूम और वो भी मिलीलीटर्स में, इनटू कर देंगे हंड्रेड से, राइट? तो ये फॉर्मूला बन जाएगा मैम। और अगर इंफॉर्मेशन डिकोड करनी पड़ी तो we are here, right? Yes. तो कर दो इंफॉर्मेशन को डिकोड बच्चा, लिख दो twenty percent volume by volume aqueous NaOH solution. Ma'am ने फिर से NaOH solution ही लिखा, हर बार यही लिखेंगे। अब कंसिडर कर लो कि आपके पास इसकी भी वॉल्यूम है, तो क्या लिखना है? अरे ma'am 20 milliliters NaOH is present in 100 milliliter of solution. तो क्या कोई दिक्कत आ रही है? बस ये आ गया तो हर टाइप के क्वेश्चंस करने में आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कोई फॉर्मूला याद नहीं करना, कुछ नहीं करना, सब अपने आप करना है, राइट? यस, बहुत ही बढ़िया बच्चे, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम आए मोल फ्रैक्शन पे, और बेटा मोल फ्रैक्शन को ध्यान से समझना है क्योंकि ये एक ऐसा कॉन्सेंट्रेशन टर्म है जो आपके पूरे solutions चैप्टर में बार-बार यूज होने वाला है, राइट? यस। तो अगर आप मोल फ्रैक्शन की बात करते हो तो मोल फ्रैक्शन क्या कहता है कि आपके पास में एक कंटेनर है, लेट अस से कि आपके पास में एक सोल्यूशन है जिसमें आपके पास तीन कंपोनेंट्स है, ए है मैम, बी है मैम और सी है, ठीक है। और मैम ने आपको इनके मोल्स भी दे दिए हैं, मैं बहुत अच्छी हूँ, मैं आपको मोल्स भी दे रही हूँ, राइट? यस। तो लेट अस से यहाँ पर एन ए मोल्स है, यहाँ पर एन बी मोल्स है और यहाँ पर एन सी मोल्स है। सी मैंने कितनी सारी इंफॉर्मेशन दे दी। अब मैं आपसे पूछती हूँ बेटा कि मोल फ्रैक्शन बता दो ए की, क्या बता दो? मोल फ्रैक्शन बता दो ए की। तो मैम मोल फ्रैक्शन को हम काय से रिप्रेजेंट करते हैं, हम काय से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। हम्म, वेरी गुड।
सब होगा यार, अभी जो चल रहा है उसको तो पढ़ लो, आगे की चिंता तुम लोगों को पहले हो जाती है। पहले ये पढ़ लो, जिसको पढ़ना है वो यहाँ पे पढ़ लो, नहीं तो नेक्स्ट चैप्टर का वेट करो, ठीक है? यस। तो अब अगर आप यहाँ पर A plus B plus C की बात करते हो और आपको सबके मोल्स दिए हुए हैं, तो बेटा मोल फ्रैक्शन क्या होती है कि मैम एक पर्टिकुलर कंपोनेंट के मोल्स कितने हैं with respect to total moles of the components present in the solution. तो यानी कि अगर मैं आपको मोल फ्रैक्शन ए की पूछ रही हूं तो बेसिकली हर किसी की अपनी इंडिविजुअल मोल फ्रैक्शन है। तो यार अगर मोल फ्रैक्शन ऑफ ए पूछा जा रहा है तो मैम इसका मतलब है कि ए के मोल्स कितने हैं डिवाइडेड बाय टोटल मोल्स, और टोटल मोल्स क्या है? Na plus Nb plus NC, कोई दिक्कत नहीं है, राइट? यस। सिमिलरली अगर आपसे मोल फ्रैक्शन ऑफ बी पूछ ले तो क्या होगा? बिल्कुल ऐसा ही मैम, मोल्स होंगे बी के divided by total moles. Similarly अगर कोई पूछ ले मोल फ्रैक्शन ऑफ सी तो सी के moles divided by total moles, ठीक है। यहां तक हमें सबको क्लियर है। अगर आप इन सभी की मोल फ्रैक्शंस को ऐड करते हो तो बेटा जब भी फ्रैक्शंस को ऐड कर दें सारी की सारी फ्रैक्शंस को, तो टोटल सम कितना आता है? वन ही तो आता है। यस मैम। तो बेटा जब भी आप इन मोल फ्रैक्शंस को ऐड करते हो, जितने भी कंपोनेंट्स हैं उन सब की मोल फ्रैक्शंस को ऐड करते हो तो हमेशा वैल्यू वन आती है। तो अगर कभी क्वेश्चन में इन दोनों की मोल फ्रैक्शंस दी हुई हैं तो क्या अलग से सी की मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट करनी है? नहीं, सीधा वन से सब्ट्रैक्ट करो और मोल फ्रैक्शन आ जाएगी, राइट? यस मैम, बहुत ही बढ़िया बच्चे, क्लियर है? हम्म, वॉइस इशू आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, वन वन वन, बहुत बढ़िया बच्चे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम पार्ट्स पर मिलियन की बात करते हैं, और ये बहुत ज्यादा यूज हो रहा है आजकल, तो पार्ट्स पर मिलियन बहुत ज्यादा यूज हो रहा है आजकल, तो कैसे समझेंगे बेटा? जैसे परसेंटेज समझा था ना, बिल्कुल वैसा ही है पार्ट्स पर मिलियन। उसमें क्या करते थे, हंड्रेड में से चीज को निकालते थे, इसमें से मिलियन में से निकाल लो। यानी कि, यानी कि अगर आप पीपीएम का फॉर्मूला लिखोगे तो आप बोलोगे मैम सल्यूट का मास, मैम सल्यूट का मास डिवाइडेड बाय सल्यूट का mass divided by mass of solution, बिल्कुल सेम जो आपकी परसेंट था उसी की तरह तो चल रहा है। यस मैम, बस ध्यान क्या रखना है कि मिलियन होता है ten raise to the power six, तो इसलिए आपको यहाँ पर बेटा ten raise to the power six से मल्टीप्लाई करना है, बस इतना ही है डिफरेंस, और कोई डिफरेंस नहीं है। यानी कि अगर मैम ने कभी बोल दिया कि I have twenty ppm of aqueous NaOH solution, तो इसको डिकोड कैसे करूंगी? अगर परसेंटेज क्लियर है तो इसको डिकोड करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, राइट? यस मैम, तो कर दो डिकोड यार, बहुत स्मार्ट हो आप लोग, कर दो डिकोड। कैसे करोगे, कैसे करोगे?
कैसे करेंगे? ऐसे करेंगे यार। मैम 20 ग्राम्स हमारे पास में सल्यूट है और इस बार हमारा सल्यूट NaOH है, हमें पता है, राइट? यस। तो 20 ग्राम्स बेटा NaOH प्रेजेंट है कितने में? 100 में? नहीं, पीपीएम है ना, पीपीएम पर मिलियन है। तो बेटा 20 ग्राम NaOH प्रेजेंट है 10 raise to the power 6 grams of solution में। तो हर बार जहां पर, जहां जहां पर परसेंटेज में 100 लगाया था, वहां वहां पर मिलियन में 10 रेज टू द पावर 6 लगाना है बस, और कोई डिफरेंस नहीं है। वो आउट ऑफ 100 निकालते थे, ये out of 10 raise to the power 6 निकालते हैं। क्लियर है? यस मैम, बहुत ही बढ़िया। क्लियर है सबको? यस मैम, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। ये हुई ना बात, ये हुई ना बात, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलो आगे बढ़े। हम्म, अब बेटा कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स का कॉन्सेप्ट तो समझ आ गया, क्वेश्चन प्रैक्टिस तो अब हम कल करेंगे, तो इतना आपको इंतजार करना है कि अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेना, क्योंकि कल मैं टेस्ट करने वाली हूं और कोई वेट नहीं, कोई वेट नहीं, ऐसे आंसर आने चाहिए, राइट। अब हम बेटा आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि वेपर प्रेशर क्या होता है, क्योंकि यहीं से हमारा आगे का चैप्टर स्टार्ट होगा। तो वेपर प्रेशर के लिए आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी समझनी है और फटाफट वेपर प्रेशर को समझ लेना है, ठीक है। अगर आप कभी भी वेपर प्रेशर की बात करते हो तो क्या होता है, हमेशा याद रखना कि आपके पास में लेटर से एक कंटेनर है, एक क्लोज्ड कंटेनर है। मैं बार-बार स्पेसिफाई कर रही हूं कि एक क्लोज्ड कंटेनर है। शांति से सुनिएगा कहानी को। अगर आप यहां पर, अगर आप यहां पर कंसिडर करते हो वाटर, अगर आप यहां पर कंसिडर करते हो वाटर, तो बेटा पानी के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं ना। यस मैम, बहुत मॉलिक्यूल्स होते हैं। तो बेटा बल्क के अंदर भी होंगे, जो बॉडी के अंदर होती है ना चीज उसको बल्क कहते हैं, और जो सरफेस के ऊपर होती है उसे सरफेस कहते हैं। तो बेटा यहाँ पे भी मॉलिक्यूल्स होंगे और मैम यहाँ पर भी पूरे के पूरे सरफेस पे भी मॉलिक्यूल्स होंगे। अब आपको क्या समझना है, जो अब ये आपने वाटर मॉलिक्यूल समझा, इसको एक कहानी की तरह समझना है। देखो मैं ऐसे ही समझाती हूँ तो आप लोग भी सुन लो। अगर आप इस पानी को एक जेल की तरह समझो, अगर आप इस पानी को एक जेल की तरह समझो तो आप क्या बोलोगे कि यार यहाँ पर ये मॉलिक्यूल जो है, ये जो मॉलिक्यूल है ये जेल के अंदर बैठा है, इसने बाहर की दुनिया नहीं देखी है, इसको नहीं पता दुनिया में क्या चल रहा है। लेकिन कुछ ऐसे लोग होते हैं जो सरफेस के ऊपर बैठे हैं, जो वो जो जेल की ऐसे नहीं होती बाहर जो पूरी दीवारें होती है उसके सामने ऐसे बैठे रहते हैं और बाहर की दुनिया को देखते रहते हैं, तो वो वो लोग हैं, ठीक है। तो अब क्या देखोगे बेटा, जो अंदर बैठा है इसको हर जगह से इक्वल फोर्स मिल रही है, उसने बाहर की दुनिया नहीं देखी, उसको बाहर जाने का कोई मन नहीं है, he is happy where he is, right, बड़ा खुश है। तो बेटा ये क्या है मैम, ये अनबैलेंस्ड है। ये क्या है बेटा, अनबैलेंस्ड है।
अनबैलेंस्ड है तो इसमें कोई एनर्जी नहीं है, तो ये बिल्कुल, सॉरी ये बैलेंस्ड है। क्या कर रहे हो मैम, है ना, ये बैलेंस्ड है क्योंकि इसको इक्वल फोर्स लग रही है हर जगह से और इसको बाहर जाने की कोई चुल नहीं है। लेकिन जो बेटा आपके मॉलिक्यूल सरफेस के ऊपर बैठे हैं वो क्या है, जो बाहर बैठे हैं उन्होंने बाहर की दुनिया देखी है, वो अनबैलेंस्ड है, उनमें बहुत एनर्जी है। अगर आप इस मॉलिक्यूल की बात करोगे तो इधर से एनर्जी लग रही है, इधर से एनर्जी लग रही है, नीचे से एनर्जी लग रही है, लेकिन क्या ऊपर से कोई एनर्जी लग रही है? उहुं। तो बेटा ये क्या है मैम, ये जो है वो अनबैलेंस्ड है, ये बेटा अनबैलेंस्ड है और इसके पास में बहुत सारी एनर्जी है, इसके पास में बहुत सारी एनर्जी है, it is less stable, it is less stable, right. और ये आपका स्टेबल है, तो जो आपका लेस स्टेबल है बेटा वो एनर्जी है भाई उसमें, अब वो क्या चाहता है, वो बाहर जाना चाहता है, राइट, यस। तो ये मॉलिक्यूल क्या करेंगे, बाहर जाने की कोशिश करेंगे। अब जैसे ही, जैसे ही जो आपके जेलर होते हैं वो साइड में हुए, ये क्या करेगा, ये भाग जाएगा, ये भाग जाएगा। और ये जैसे ही भागेगा, इसने बाहर की दुनिया देखी, क्या कहेगा, मैम मैं हर जगह भागूँगा, मैं हर जगह जाऊँगा, राइट। तो ये यहाँ भी स्ट्राइक करेगा, यहाँ भी स्ट्राइक करेगा, यहाँ भी स्ट्राइक करेगा, अलग अलग जाके टक्कर खाएगा, राइट, यस। और जैसे ये मॉलिक्यूल गया वैसे ही बाकी के मॉलिक्यूल्स में भी तो अनबैलेंस्ड फोर्स है, बाकी के मॉलिक्यूल्स में भी एनर्जी है, तो वो भी बाहर जाएँगे। तो इस तरीके से बेटा आपके जो लिक्विड फेज में मॉलिक्यूल्स होते हैं जो सरफेस के ऊपर होते हैं वो क्या होते हैं, वेपर की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। और जो आपके बल्क के अंदर होते हैं वो नहीं होते। जब वो सरफेस पे आते हैं, जब वो बाहर की दुनिया देखते हैं, तब वो स्टेबल होते हैं। तो इस तरह से जो यहाँ पर बेटा प्रेशर एग्जर्ट होता है उसे कहा जाता है वेपर प्रेशर। एक टाइम पे क्या होता है कि जितने मॉलिक्यूल्स आपके सरफेस के अंदर बाहर जा रहे होते हैं उतने ही मॉलिक्यूल्स वापस भी अंदर आते हैं, क्योंकि जेलर अब जो भाग जाएँगे उनको वापस भी तो लेकर आएगा। यस मैम, तो कुछ को लेकर आएगा, कुछ भाग जाएँगे, फिर लेकर आएगा, फिर भाग जाएँगे। और इस तरह से क्या होता है, लिक्विड और आपका वेपर फेज जो होता है उसके बीच में एक इक्विलिब्रियम मेंटेन हो जाता है। That is equal number of molecules ऊपर जाते हैं और इक्वल ही अंदर नीचे आते हैं। तो इस इक्विलिब्रियम के पॉइंट पे बेटा जो यहाँ पर प्रेशर एग्जर्ट होता है, जो यहाँ पर प्रेशर एग्जर्ट होता है, इक्विलिब्रियम आ जाता है उस टाइम पे, उसे कहा जाता है वेपर प्रेशर, उसे कहा जाता है वेपर प्रेशर। तो हर लिक्विड का, हर लिक्विड का बेटा एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे एक पर्टिकुलर वेपर प्रेशर होता है। क्या ये क्लियर हुआ? क्या ये क्लियर हुआ? Yes ma'am. एंड इवेपोरेशन क्या होगा, ये एक सरफेस फिनोमिना होगा, क्योंकि मैम वो सरफेस के मॉलिक्यूल्स पे डिपेंड करता है, है ना? यस मैम। तो इसलिए सैचुरेटेड पॉइंट जो होता है, जब इक्विलिब्रियम मेंटेन हो जाता है उस टाइम पे जो प्रेशर एग्जर्ट होता है बेटा उसको वेपर प्रेशर कहते हैं। तो आई होप आपको इस कहानी से वेपर प्रेशर समझ आ गया होगा और कभी गलती नहीं करेंगे। सैचुरेटेड पॉइंट पे जो भी गैसेस प्रेशर एक्सर्ट करती हैं उस प्रेशर को वेपर प्रेशर कहते हैं, और ये वेपर प्रेशर सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। अगर कांस्टेंट टेम्परेचर है तो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे हर एक लिक्विड का अपना एक फिक्स्ड वेपर प्रेशर होता है। और बेटा ऐसा ही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि वेपर प्रेशर किस पे डिपेंड करता है, सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे। एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे एक पर्टिकुलर लिक्विड का एक पर्टिकुलर वेपर प्रेशर होता है। राइट? यस मैम, क्लियर? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। अब अगर आप वेपर प्रेशर की बात करते हो, वेपर प्रेशर की बात करते हो तो इन सारे पॉइंट्स को पढ़ लेते हैं, आपके सामने सारे पॉइंट्स हैं। Vapor pressure is the maximum pressure exerted by a vapor, maximum pressure exerted by a vapor in the equilibrium with liquid, जो हमने इक्विलिब्रियम मेंटेन किया था उसकी बात की गई है। Vapor pressure represents the pressure of the saturated vapor. बेटा सैचुरेटेड वेपर कब आता है? जब एक इक्विलिब्रियम मेंटेन हो जाता है। राइट? यस, सबको क्लियर है? यस मैम, बहुत क्लियर है, क्लियर है। Vapor pressure depends only on temperature and the nature of the liquid. Obviously हर लिक्विड का अपना वेपर प्रेशर होगा और हर टेम्परेचर पे उसका फिक्स्ड वेपर प्रेशर होता है, उसके अलावा वो किसी पे डिपेंड नहीं करता। तो इस लाइन से आपसे हर बार क्वेश्चन पूछने की पॉसिबिलिटी रहेगी, बता रही हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Next is vapour pressure does not depend on volume of the container और अमाउंट, वो किसी और पे डिपेंड नहीं करता, ये हमें पता है। राइट? यस, बहुत बढ़िया, क्लियर, बहुत बढ़िया बेटा। वॉल्यूम पे नहीं डिपेंड करता है, अगर आपका वॉल्यूम कंटेनर का बढ़ रहा है तो गैस का भी बढ़ रहा है, राइट? तो वॉल्यूम पे नहीं डिपेंड करता है। नेक्स्ट बेटा, अब आप अगर सोल्यूशन का वेपर प्रेशर, अब आपको वेपर प्रेशर कैलकुलेट करने हैं, राइट? तो अब हम वेपर प्रेशर कैलकुलेट करेंगे एक सोल्यूशन का। लेट अस से कि मेरे पास में एक कंटेनर है और इसमें मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक ए लिक्विड है, तो बेटा इसका जो पी ए नॉट होगा वो इसका क्या होगा? Pure vapour pressure, pure liquid का वेपर प्रेशर होगा। यस मैम। अब मैं क्या बोलती हूँ, अब मैं क्या बोलती हूँ कि इस ए के साथ में कोई बी सोल्यूशन और डाल दो, कोई बी सोल्यूशन और डाल दो, ठीक है। अगर आप कोई बी सोल्यूशन और डालोगे तो यानी कि मैम अब इसके अंदर ए भी है और इसके अंदर हमारे पास बी भी है, राइट? यस। तो यानी कि जो टोटल प्रेशर आएगा बेटा इस बार क्या होगा मैम, जो टोटल प्रेशर आएगा वो ए की वजह से भी होगा और बी की वजह से भी होगा, इन दोनों से मिलकर प्रेशर आएगा। यस मैम, क्लियर है बच्चा? यस मैम, ओके, बहुत बढ़िया।
<clears throat> यस, जो चैट में चल रहा है ना वो चलता ही रहेगा और तुम्हारा पेपर भी हो जाएगा, ये बात भी याद रखना, ठीक है, ओके। अब अगर आप पी टोटल प्रेशर की बात करते हो तो it is P A plus PB. अब मैं यहाँ पर आपको कुछ बताना चाहती हूँ। प्योर ए का प्रेशर था पी ए नॉट, और बेटा प्योर बी का प्रेशर क्या होता है मैम? पीबी नॉट, ठीक है, ओके। लेकिन जब दोनों मिक्स हो जाएँगे, जब दोनों एक साथ हो जाएँगे, तो जो प्योर ए प्रेशर एक्सर्ट करता है और pure B, pure B pressure exert करता है वो थोड़ी रहेगा। टोटल प्रेशर तो इनके पीए और पीबी से आएगा, दैट इज कुछ कम आएगा। तो यानी कि यहाँ पर पीए और पीबी क्या है? पार्शियल प्रेशर्स है, ठीक है। ये स्टेट्स ऑफ मैटर में भी आपने वर्ड पढ़ा था, पार्शियल प्रेशर, यस, बढ़िया। तो यहाँ तक आपको क्लियर है। अब आपको यहाँ पर क्या समझना है कि अगर दोनों वोलेटाइल हैं, बेटा जो चीज वोलेटाइल होती है उसका वेपर प्रेशर होता है और जो चीज नॉन वोलेटाइल होती है उसका वेपर प्रेशर ही नहीं होता, राइट? यस मैम। तो यानी कि अगर आपने किसी चीज को वोलेटाइल बोला है तो वोलेटाइल हैज प्रेशर, ठीक है। If something is non volatile, if something is non volatile, तो अगर नॉन वोलेटाइल है तो उसका कोई भी वेपर प्रेशर नहीं होता मैम, उसका कुछ भी वेपर प्रेशर नहीं होता, वो जीरो होता है, ठीक है। तो मैं इसको लिख देती हूँ P A naught will be equal to zero. तो वोलेटाइल वो जिसका वेपर प्रेशर होगा, नॉन वोलेटाइल वो जिसका वेपर प्रेशर ही नहीं होगा, राइट? यस। तो आई थिंक यहाँ तक क्लियर है, बहुत बढ़िया। एंड यस, बिल्कुल सही है, अ, पंत, आपका आंसर बिल्कुल सही है, rate of evaporation is equal to rate of condensation. Very good. आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चे। तो अब हमने इतना तो समझ लिया मैम कि वोलेटाइल क्या होता है जिसका वेपर प्रेशर होता है, नॉन वोलेटाइल क्या होता है जिसका वेपर प्रेशर नहीं होता। अब अगर आपने बेटा दोनों solutions को मिक्स कर दिया है, अगर आपने ए और बी को मिक्स कर दिया है, तो यानी कि जो टोटल प्रेशर आएगा वो ए और बी का एड ऑन होके आएगा। और एक बात हमेशा याद रखना, जब आप सरफेस की बात करते हो तो इस सरफेस पे बेटा आपके पास में ए भी है, ए भी है और आपके पास में बी भी है, है ना मैम, ए भी है और बी भी है। तो बेटा इस बार जो आपका पीए है वो हमेशा लेस देन होगा पीए नॉट, क्योंकि अब वो एक सोल्यूशन के अंदर है, और जो आपका पीबी प्रेशर होगा वो हमेशा लेस देन होगा पीबी नॉट. ये तो सबको समझ आ रहा है ना? यस मैम समझ आ रहा है, क्योंकि अब सरफेस पे अलग-अलग मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, तो यानी कि उनका पीए नॉट कम हो जाएगा। और मुझे पता है कि जो टोटल प्रेशर होगा वो इस तरीके से दिया जाएगा। अब सोचो अगर ए मॉलिक्यूल बहुत ज्यादा है, अगर ए के मॉलिक्यूल्स बहुत ज्यादा हैं तो उसका वेपर प्रेशर बहुत ज्यादा होगा। यस मैम, तो यानी कि यू कैन से दैट जो पी ए है बेटा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा to the mole fraction of A. जितना ज्यादा मोल फ्रैक्शन होगा ए का उतना ज्यादा प्रेशर आएगा ए की वजह से। सिमिलरली अगर आप इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाते हो तो आपको पता है this is P A naught X A, हाँ यस मैम। एक्स ए क्या है बेटा? मोल फ्रैक्शन लिक्विड फेज में, ये तो मुझे याद दिलाने की जरूरत नहीं है, ये सबको याद है। यस मैम। सिमिलरली अगर आप पी बी की बात करोगे तो that will be equal to P B naught X B. हाँ हाँ मैम। तो बेटा यहाँ पर हम टोटल प्रेशर क्या कह सकते हैं मैम? टोटल प्रेशर हो जाएगा P A plus P B which is equal to P A naught X A plus P B naught X B. तो यार ये क्या हो गया? आपने बेटा यहाँ पर एक ऐसा सोल्यूशन जिसमें दो वोलेटाइल, अ, दो वोलेटाइल कंपोनेंट्स हैं उसका टोटल प्रेशर निकाल लिया, और इसी को कहा जाता है राउल्ट्स लॉ, इसी को कहा जाता है राउल्ट्स लॉ। तो आई होप सबको राउल्ट्स लॉ क्लियर हो गया है, सबको राउल्ट्स लॉ क्लियर हो गया है। हेनरीज लॉ भी करेंगे बच्चा, करेंगे, ठीक है, यस मैम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, राउल्ट्स लॉ डिराइव हो गया, बहुत ही बढ़िया यार, क्या बात है। अगर आप राउल्ट्स लॉ को थोड़ा और डिफाइन कर दो यार, थोड़ा और आराम से लिख लेते हैं, तो मैम पी टोटल जो है वो हमारे पास में P A naught X A plus P B naught X B हो जाता है। आपको मोल फ्रैक्शंस पता है ना? यस मैम। तो यानी कि आप लिख सकते हो P A naught moles of A divided by moles of A plus moles of B plus P B naught यहां पर आ जाएगा moles of B divided by moles of A plus moles of B. कोई दिक्कत नहीं मैम। बेटा डिनोमिनेटर सेम, यस मैम। तो पी टोटल किसके इक्वल हो जाएगा? P A naught moles of A plus P B naught moles of B, और इस पूरे को आप डिवाइड कर सकते हो N A plus N P से। तो यानी कि यहां पर आपके पास में एक और एक्सप्रेशन आ गया, एक और एक्सप्रेशन आ गया, राइट, यस, परफेक्ट। इसके आगे, इसके आगे बच्चा <clears throat> ignore the chats, ignore the chats बच्चे, इग्नोर दी चैट्स, ठीक है। अब क्या होगा, जिनको पढ़ना है वो स्क्रीन पे ध्यान देंगे, जिनको पढ़ना है वो स्क्रीन पे ध्यान देंगे ना, यस। तो चलो यहां से हम पी टोटल बोल सकते हैं ma'am, P A naught X A plus, बेटा एक और चीज होती है P B naught X B को हम क्या लिख सकते हैं जब सिर्फ दो ही कंपोनेंट्स हो, we know that X A plus X B is equal to one, तो क्या मैं इसको लिख सकती हूँ X B is equal to one minus, uh, one minus X A is equal to इस तरीके से। क्या हम ऐसे लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो अगर मैंने यहाँ पर, अगर मैंने यहाँ पर पीबी को वन माइनस एक्स ए लिख दिया तो क्या आप इसको लिख सकते हैं फर्दर ओपन करके? बिल्कुल। तो यहां से भी आपके पास में एक और रिलेशन आ गया, एक और रिलेशन आ गया। तो ये सारे रिलेशंस आपके राउल्ट्स लॉ में यूज होते हैं और इन्हीं से न्यूमेरिकल सॉल्व होते हैं, तो सब के सब एक्सप्रेशंस आपको आने चाहिए, राइट, यस, क्लियर। बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया।
आराम से पढ़ाओ बच्चा, रिवीजन कर रहे हैं हम। अगर मैंने आराम से पढ़ाना शुरू किया तो कैसे चलेगा, रिवीजन कर रहे हैं हम। This is revision, this is not the regular class, right? I am trying हर टॉपिक कवर करें हम। परफेक्ट, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब अगर आप यहां से बात करो, हम्म, तो मैम यहां तक तो क्लियर है, थोड़े और एक्सप्रेशंस डिराइव करते हैं यार। आपको पता है राउल्ट्स लॉ बोलता है कि मैम पीए जो होता है वो पीए नॉट एक्स ए के इक्वल होता है। पीए जो होता है वो पीए नॉट एक्स ए के इक्वल होता है। सिमिलरली अगर मैं आपको बोलूं पीबी जो होता है वो पीबी नॉट एक्स बी के इक्वल होता है, है ना? हाँ बेटा डिवाइड कर दो इन दोनों को। अगर आप इसको और इसको डिवाइड कर दो, अगर आप वन और टू को डिवाइड कर दो तो क्या बन जाएगा? PA is equal to PA naught XA divided by PB is equal to PB naught XB, right? Yes. तो इस तरीके से आप एक्सप्रेशंस को यूज कर सकते हो। इसके अलावा बच्चे याद है states of matter, states of matter पढ़ा हुआ याद आ रहा है? थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत तो याद आना चाहिए, राइट? यस। तो वहां से हमें क्या डिराइव करना है बेटा? डाल्टन्स लॉ। याद करो डाल्टन्स लॉ क्या कहता था? डाल्टन्स लॉ कहता था कि अगर YA और YB आपके मोल्स हैं वेपर फेज के अंदर, अगर बेटा YA और YB क्या है, मोल्स हैं आपके वेपर फेज में, वेपर फेज में, ठीक है। YA और YB क्या है, वेपर फेज में मोल्स हैं। इसके बाद बच्चा P ब्लॉक होगा, ठीक है। यस, क्लियर है सबको? अभी तक कोई डाउट नहीं? बहुत बढ़िया। इसी तरह से रिवाइज करना है। अगर आप YO और YB की बात करते हो तो जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि डाल्टन्स लॉ, डाल्टन्स लॉ के अकॉर्डिंग टोटल प्रेशर का क्या रिलेशन होता था मोल फ्रैक्शन के साथ। हम बोलते थे मैम कि अगर आप पार्शियल प्रेशर ऑफ ए की बात करते हो तो mole fraction in the vapour phase into जो भी टोटल प्रेशर होगा, राइट। ये एक्सप्रेशन बेटा आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था स्टेट्स ऑफ मैटर में। सिमिलरली आपने PB को पढ़ा था as YB into P total. इसको हमेशा याद रखना है। ये था बेटा डाल्टन्स लॉ, ये था डाल्टन्स लॉ। अगर इसी को, अगर आपको बोला जाए कि इसी चीज को आप राउल्ट्स लॉ के लिए लिखो तो मैम राउल्ट्स लॉ के लिए क्या हो जाएगा बताइए? PA किसके इक्वल होगा for Raoult's law? PA is equal to PA naught XA. XA क्या है? Mole fraction in the solution phase. Yes ma'am, तो ये हो जाएगा बेटा PA naught XA, PA naught XA। ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं।
ठीक है, यस मैम, ओके, क्लियर है, क्लियर है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताना है, फटाफट बताना है। पीबी क्या हो जाएगा मैम? पीबी हो जाएगा पीबी नॉट एक्स बी। यहां तक तो कोई डाउट नहीं है? नहीं। अब आपको इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को सिर्फ डिवाइड करना है। सिर्फ क्या करना है? डिवाइड कर दो। इस इक्वेशन और इस इक्वेशन में देखो ये पी ए है, ये पी ए है, तो दोनों को इक्वेट कर सकती हूँ? कर दो मैम, कोई दिक्कत नहीं है, कर दे, चलो कर देते हैं। अगर आप इनको इक्वेट करोगे तो आप क्या बोल सकते हो? P A naught X A is equal to Y A into P total. तो बेटा ये एक्सप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई ट्रिकी क्वेश्चन बना तो यहां से बनेगा, अगर कोई ट्रिकी क्वेश्चन बना तो वो राउल्ट्स लॉ और डाल्टन्स लॉ को रिलेट करके जरूर बनेगा, जहां पर जो आपका एक्स ए है वो सोल्यूशन फेज के अंदर मोल फ्रैक्शन है और जो वाई ए है वो बेटा कहाँ है? वेपर फेज में मोल फ्रैक्शन है। तो बस इसमें मत कंफ्यूज होना, बाकी चीजें आपकी क्लियर है। क्लियर है? यस, बहुत ही बढ़िया, कोई डाउट नहीं है यहां तक। यही एक्सप्रेशंस थे, सारे के सारे एक्सप्रेशंस आपने एक साथ अभी डिराइव कर लिए हैं और इन्हीं को यूज करके आपके न्यूमेरिकल्स होने हैं। क्लियर? यस, बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चे। आगे अगर आप देखो तो अभी तक हम राउल्ट्स लॉ पढ़ रहे थे, ऐसा लॉ जिसके अंदर दोनों के दोनों हमारे क्या थे, दोनों के दोनों हमारे वोलेटाइल, वोलेटाइल थे। यस मैम, दोनों कंपोनेंट्स हमारे वोलेटाइल थे। व्हाट इफ, व्हाट इफ मैं सॉल्वेंट को तो वोलेटाइल रखूं लेकिन कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दूं। अगर मैंने नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला तो इसका मतलब है कि मैम उसका कोई वेपर प्रेशर नहीं होगा। आप ही ने तो बताया कोई वेपर प्रेशर नहीं होगा, राइट? यस, तो चलो उसी को देखेंगे, ठीक है, चलो लिखते हैं। अगर नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट होता है तो इसका मतलब है कि उसका वेपर प्रेशर होगा जीरो, ठीक है, यस मैम। तो सोचो बेटा, अगर आपके पास में एक ऐसा कंटेनर था, आपके पास में एक ऐसा कंटेनर था जिसमें सिर्फ और सिर्फ ए था, तो मैम इसका प्रेशर जो होगा वो पी ए नॉट होगा, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, परफेक्ट। अगर इसी कंटेनर में, अगर मैं इसी कंटेनर में एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दूं, ए के साथ कुछ बी डाल दूं which is a non volatile solute, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, सोच के बताओ, सोच के देखो मैम, आपके पास में ये पूरा ए था, इसमें आप बी भी डाल दोगे तो बी जो है वो कुछ कुछ सरफेस के ऊपर जगह को ऑक्यूपाई कर लेगा, एंड बी का कोई वेपर प्रेशर नहीं है क्योंकि वो तो नॉन वोलेटाइल है। तो क्या बेटा आप ये देख सकते हो कि बी हिंड्रेंस कॉज करेगा ए के वेपर बनाने में, क्योंकि कुछ कुछ सरफेस की जगह तो उसने ले ली है। यस मैम, तो वो क्या करेगा, हिंड्रेंस कॉज करेगा। अगर वो हिंड्रेंस कॉज करेगा तो बेटा इस सोल्यूशन का लेटेस्ट से जो पी प्रेशर आ रहा है वो पी टोटल आ रहा है, तो वो क्या आ रहा है, पी टोटल आ रहा है। बेटा क्वेश्चंस करेंगे कल, इसीलिए आज कॉन्सेप्ट करा रही हूं क्योंकि कल आपका कंपटीशन होने वाला है। वी विल सी कौन सबसे पहले आंसर देता है, राइट? तो इसलिए आज पढ़ोगे तभी तो कल आंसर कर पाओगे। यस, बहुत बढ़िया, ठीक है, प्लीज, यस बच्चा, don't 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 see them, छोड़ दो, हटा दो, हटा दो, हमें ध्यान ही नहीं देना है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि ये पी टोटल प्रेशर है और ये पी नॉट है, पी ए नॉट है, तो बेटा कोई भी टी टेम्परेचर के ऊपर इन दोनों में से कौन सा ज्यादा बड़ा होगा? यहाँ पर जहाँ पर पूरा का पूरा ए आपका प्रेशर एग्जर्ट कर पा रहा था, उसको कोई हिंड्रेंस नहीं थी, वो प्रेशर एग्जर्ट करेगा पी ए नॉट। अगर यहाँ पे कुछ हिंड्रेंस आ गई है तो वो उसके वेपर प्रेशर को उतना ज्यादा नहीं होने देगा। तो मैं कह सकती हूँ ना कि जो मेरा पी प्रेशर होगा that will be less than P A naught. हम ये बोल सकते हैं दैट मैम जो भी आपके सोल्यूशन का प्रेशर आएगा वो पी ए नॉट से कम ही आएगा, वो पी ए नॉट से कम ही आएगा, राइट? यस। तो अब आपको मुझे बताना है कि इन दोनों में से कितना डिफरेंस आ रहा है प्रेशर का, राइट? तो अब हम बेसिकली फाइंड आउट कर रहे हैं लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। क्या फाइंड आउट कर रहे हैं? लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चे, ठीक है? हाँ बिल्कुल, ए ए ए, बहुत बढ़िया बच्चा, यही आंसर चाहिए था मुझे कि मैम ए का प्रेशर ज्यादा होगा, यानी कि आपको कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है। अब आपको फाइंड आउट करना है लोवरिंग इन वेपर प्रेशर। तो अगर आप लोवरिंग इन वेपर प्रेशर निकालोगे, लोवरिंग इन वेपर प्रेशर, तो कितना आएगा? कितना आएगा? हमें पता है that P A naught is more than P total, right? अगर आप इस, इस कंटेनर में ध्यान से देखो तो बेटा पी टोटल किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? मैम जितना ज्यादा ए का मोल फ्रैक्शन होगा उतना ज्यादा वेपर प्रेशर होगा। यस, तो बेटा P total will be directly proportional to the mole fraction of A, हाँ या नहीं? बिल्कुल ma'am, it will be directly proportional to the mole fraction of A, right? Clear है सबको? वोलेटाइल का मीनिंग क्या होता है बच्चा? अभी दो मिनट पहले बताया था, वोलेटाइल का मतलब होता है जिसका कुछ वेपर प्रेशर आता है। नॉन वोलेटाइल वो होता है जिसका कोई वेपर प्रेशर नहीं होता, उसका वेपर प्रेशर जीरो होता है, ठीक है? यस, तो यानी कि पी टोटल जो होगा that will be equal to P A naught X A. ये डिराइव कर लिया हमने अभी तक जो सीखा था उससे। यस मैम, तो बेटा इसी वैल्यू को हमें यूज करना है वहाँ पे, इसी वैल्यू को हमें आगे यूज करना है। तो अगर आप यहाँ पर यूज करोगे तो आप कहोगे मैम जो डेल्टा पी है दैट इज इक्वल टू, क्योंकि पी ए नॉट ज्यादा है इसी में से तो पी टोटल को सब्ट्रैक्ट करेंगे। और बेटा कितना ज्यादा लोवरिंग होगा, जितना ज्यादा आप नॉन वोलेटाइल सल्यूट डाल दोगे मैम उतना ज्यादा लोअर हो जाएगा प्रेशर। यस मैम, तो यानी कि हम क्या कह सकते हैं that this lowering is directly proportional to the mole fraction of B, जहाँ पर बी आपका नॉन वोलेटाइल सल्यूट है, मोल फ्रैक्शन। यस मैम, समझ आ रहा है इतना? इतना समझ आ रहा है बच्चा? यस मैम, वेरी गुड। तो यानी कि आप यहाँ से क्या कह सकते हो that P A naught minus P total, P A naught minus P total will be equal to P A naught X B, ठीक है? यस मैम। अब देखो P A naught minus P A naught minus P total is P A naught X A, है ना? यस मैम। तो बेटा इसको, इसको यहाँ से हटा दो, इसी को इग्नोर, इसी को लिखते हैं हम। ये आ गया हमारे पास में और ये हमारा डेल्टा पी आ गया, लोवरिंग आ गई which is equal to P A naught minus P A naught X A. अब क्या करो, इस पी ए नॉट को कॉमन में ले लो, तो ये हो जाएगा 1 minus X A, yes ma'am, and this will be equal to P A naught X B. तो डेल्टा पी जो है बेटा वो क्या आ गया आपका, P A naught X B, it is equal to P A naught X B. Ma'am repeat कर दो, नॉन वोलेटाइल। बेटा नॉन वोलेटाइल वो होता है जिसका कुछ भी वेपर प्रेशर नहीं होता। अगर कोई नॉन वोलेटाइल सोल्यूट है तो उसका वेपर प्रेशर जीरो है, ठीक है, और सिर्फ और सिर्फ जो वोलेटाइल होते हैं उनका वेपर प्रेशर होता है। तो यानी कि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो बी आपका नॉन वोलेटाइल था तो उसका कोई वेपर प्रेशर नहीं था, जो भी वेपर प्रेशर होगा वो सिर्फ ए वाले पार्ट का होगा, राइट। तो हमने यहाँ से डेल्टा पी फाइंड आउट कर लिया और यहाँ से आपको ये एक्सप्रेशन मिल गया। तो अगर आप इस एक्सप्रेशन की बात करते हो तो आप कहते हो मैम डेल्टा पी जो है वो आ गया हमारा पी ए नॉट एक्स बी, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये, ये है आपका लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। ये बेटा आपका लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर है। अगर आप यहाँ से ध्यान से देखो तो बेटा लोवरिंग किस पे डिपेंड कर रही है कि कितना नॉन वोलेटाइल सोल्यूट आप डाल रहे हो। जितना ज्यादा नॉन वोलेटाइल सोल्यूट डालोगे उतना ज्यादा लोवरिंग होगा वेपर प्रेशर के अंदर, ये बात हम मानते हैं। यस मैम, जितना ज्यादा सोल्यूट उतनी ज्यादा लोवरिंग होगी वेपर प्रेशर में, उतनी ही ज्यादा डेल्टा पी की वैल्यू होगी। तो बेटा डेल्टा पी जो है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ आपके नॉन वोलेटाइल सोल्यूट के मोल्स पे डिपेंड कर रहा है। इसको ओपन करके लिखो, delta P is equal to P A naught moles of B divided by moles of A plus B. तो यानी कि ऐसी प्रॉपर्टीज, यहाँ से एक नई डेफिनेशन आपको बताने वाली हूँ, ऐसी प्रॉपर्टीज जो सिर्फ और सिर्फ सल्यूट के अमाउंट पे डिपेंड करती है, सिर्फ उनके मोल्स पे डिपेंड करती है, नेचर पे नहीं डिपेंड करती, उन्हें कहा जाता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, जो सिर्फ और सिर्फ अमाउंट पे डिपेंड करती हैं। और डेल्टा पी जो है वो बी के, जो आपका नॉन वोलेटाइल सल्यूट है, उसके सिर्फ मोल्स पे डिपेंड करती है। इसलिए हम क्या कहते हैं that this lowering is a colligative property, this is a colligative property, this is a colligative property with respect to solute. किसके रिस्पेक्ट में? सिर्फ और सिर्फ सल्यूट की रिस्पेक्ट में। अब आपसे मैं क्वेश्चन पूछूँ कि यार सॉल्वेंट की रिस्पेक्ट में क्यों नहीं है, जल्दी से बताओ सॉल्वेंट की रिस्पेक्ट में क्यों नहीं है बच्चा? Ma'am lowering, yes, delta P by P, absolutely right बच्चा, बिल्कुल सही है, right, yes, delta P by P A naught. बेटा लोवरिंग डेल्टा पी होता है, relative lowering delta P by P A naught होता है। लोवरिंग डेल्टा पी होता है, relative lowering delta P by P A naught होता है, वो मैं आपको अभी आगे डिराइव कराऊँगी। तो this is lowering of vapour pressure and it is a colligative property with respect to solute. लेकिन ये सोल्यूशन सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है। क्यों? क्योंकि ये आपके सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर है, तो यानी कि वो उसके नेचर पे डिपेंड कर रही है, है ना, डिपेंड कर रही है उसके नेचर पे।
यस, डिपेंड कर रही है, परफेक्ट, ठीक है, यस मैम। तो यहाँ से इस एक्सप्रेशन को तो हमने डिराइव कर लिया। अब एक और डेरिवेशन करो यार, अगर आप इस डेल्टा पी के नीचे इस पी ए नॉट को ले आओ, तो यानी कि मैम हमने डेल्टा पी के नीचे पी ए नॉट को ले आए, and this is equal to moles of B divided by moles of A plus moles of B. जो बच्चा पार्टी अभी बोल रही है वो यहाँ आ गया। इसको कहा जाता है, इस पार्ट को बेटा, इस पार्ट को कहा जाता है relative lowering, relative lowering of vapour pressure, relative lowering of vapour pressure. तो क्या देख रहे हो, सिर्फ डेल्टा पी होगा तो उसे लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर कहते हैं, और जब delta P by P A naught होता है तो उसे relative lowering of vapour pressure कहा जाता है। Delta P is equal to P A naught N B by N A plus N B, ठीक है मैम। अगर आप डेल्टा पी को नीचे ले आओ पी ए नॉट के, तो फिर वो N B by N A plus N B के इक्वल हो जाता है। तो अगर कभी बोल दिया कि यार रिलेटिव लोवरिंग कैलकुलेट करो तो ऐसे कैलकुलेट करोगे, और अब अगर कभी कहा कि लोवरिंग कैलकुलेट करो तो ऐसे कैलकुलेट करोगे। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्लियर है सबको? यस। अब अगर आप रिलेटिव लोवरिंग की बात करो तो वो तो सिर्फ और सिर्फ मोल्स पे ही डिपेंड कर रही है, वो तो सिर्फ और सिर्फ मोल्स पे ही डिपेंड कर रही है। इसलिए बेटा ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है with respect to, with respect to, with respect to solvent as well as solute. क्यों? क्योंकि हर केस में मोल्स है ना, प्रेशर तो अब है ही नहीं। यस मैम, तो इसलिए ये with respect to solute and solvent दोनों की रिस्पेक्ट में ये एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। क्लियर है? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, क्लियर है? यस मैम, एकदम क्लियर है, नो दिक्कत, नो दिक्कत, बहुत बढ़िया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। अब हमने जितनी चीजें पढ़ी है ना उन सबको फटाफट रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले lowering of vapour pressure, lowering of vapour pressure यानी कि delta P is equal to P A naught moles of B by moles of A plus moles of B, right. तो ये क्या है, ये सिर्फ सल्यूट के रिस्पेक्ट में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। ये बेटा नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे डिपेंड करती है, ये नंबर ऑफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है, और ये नंबर ऑफ सल्यूट पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है, लेकिन सल्यूट के नेचर पे नहीं डिपेंड करती। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। Next is doesn't depend on the nature of solute particles. सारे के सारे पॉइंट्स आपके सामने लिखे हुए हैं। Colligative properties are the properties which depend on the number of particles, जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे डिपेंड करती हैं, but not on the nature of particles. अगर लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर की बात करें तो it is a colligative property with respect to the solute, only and only solute. Clear? बहुत बढ़िया, क्लियर है बच्चा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो ये हुई ना बात, ये हुई ना बात, ठीक है बच्चा, स्लो तो नहीं जा सकते हैं, I am sorry but I will try कि आपको हर चीज क्लियर हो, ठीक है, हर चीज क्लियर होगी उसके बाद में ही आगे बढ़ेंगे, ठीक है। क्या लिख रहे हो यार? मैम एक बार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज की डेफिनेशन बता दो। बेटा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज वो प्रॉपर्टीज होती हैं जो सिर्फ और सिर्फ नंबर ऑफ मोल्स पे डिपेंड करें, अमाउंट पे डिपेंड करें। जैसे कि अगर आप डेल्टा पी की बात कर रहे थे तो डेल्टा पी जो था वो क्या था, P A naught moles of B by moles of A plus B, है ना। अब देखो ये P A naught that is nature पे डिपेंड कर रही है, ए के नेचर पे डिपेंड कर रही है, पर बी जो है उसके सिर्फ मोल्स पे डिपेंड कर रही है और बी आपका सल्यूट था, तो ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी थी विद रिस्पेक्ट टू सल्यूट, लेकिन सॉल्वेंट नहीं थी। लेकिन अगर रिलेटिव की बात करोगे delta P by P A naught, इस पी ए नॉट को नीचे ले आओ तो ये रिलेटिव लोअरिंग हो गई थी, और ये बेटा आपके N B by N A plus N B पे डिपेंड कर रही थी, एंड ये सभी के सभी मोल्स पे ही डिपेंड कर रहे हैं, तो यानी कि ये हर किसी के रिस्पेक्ट में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, ये हर किसी के रिस्पेक्ट में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। Clear? Henry's law and Raoult's law बच्चा बेसिक डिफरेंस है, अभी समझ आ जाएगा। जब आप राउल्स लॉ की बात करते हो तो आप दोनों लिक्विड solutions लेते हो, और जब आप हेनरीज लॉ की बात करते हो तो आपका सल्यूट जो होता है वो गैस होता है। दो मिनट में हम हेनरीज लॉ डिस्कस करेंगे बच्चे, दो मिनट में हम हेनरीज लॉ डिस्कस करेंगे, ठीक है। यस मैम, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं बेटा, न्यूमेरिकल्स कल होंगे बच्चा, न्यूमेरिकल्स कल होंगे, ठीक है। Relative lowering of vapor pressure is a colligative property with respect to both solvent and solute. I hope अब किसी को कोई डाउट नहीं है, हम ये चीज क्लियर कर चुके हैं, राइट? यस, ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हेनरीज लॉ जो सबकी डिमांड थी वो आ चुकी है, हेनरीज लॉ, ठीक है। कोल्ड ड्रिंक सब पीते हैं ना, सबको पसंद है कोल्ड ड्रिंक, यस। मैंने बोला नई बॉटल लाओ और कोल्ड ड्रिंक पियो, सबको बड़ी अच्छी लगेगी, हर किसी को पसंद है गरम, मतलब नई नई कोल्ड ड्रिंक लाई हुई है ना। वहीं पर अगर मैंने उसी कोल्ड ड्रिंक को एक कंटेनर में ओपन करके रख दिया, खोल के रख दिया और फिर बोला कि 10 मिनट बाद अब इस कोल्ड ड्रिंक को पियो, तो किसी को पसंद नहीं आएगी, कोई नहीं पिएगा, मीठे पानी जैसा लगेगा, है ना। हाँ लगेगा। क्यों हुआ ऐसा, क्यों हुआ ऐसा? क्या डिफरेंस था जब वो बॉटल के अंदर थी और क्या डिफरेंस था जब आपने उसको खोल कर रख दिया? अब इसको समझना है, अब इसको समझो बेटा। जब आपने बॉटल के अंदर, जब आपने बॉटल के अंदर कोल्ड ड्रिंक को रखा था तो वो बहुत ज्यादा प्रेशर के अंदर थी, तो यानी कि यहाँ पर जो आपका गैस होता है वो आपका सल्यूट होता है, और जो आपका सॉल्वेंट होता है ना वो क्या होता है, वो हमेशा एक लिक्विड होता है, वो हमेशा एक लिक्विड होता है। तो हेनरीज लॉ जब गैस को लिक्विड में डिसॉल्व करना होता है, उस प्रोसेस को हम उसको डिफाइन जो करता है उसे हेनरीज लॉ कहते हैं, और इसीलिए हमेशा कोल्ड ड्रिंक का एग्जाम्पल याद रखना। अब जब तक बेटा बॉटल बंद है, जब तक बॉटल बंद है बहुत ज्यादा प्रेशर है, तो जितना ज्यादा प्रेशर होता है उतना गैस आपकी लिक्विड के अंदर सॉल्युबल होती है, ठीक है, यस मैम।
और जैसे ही प्रेशर कम हो जाएगा तो गैस भी डिसॉल्व होना बंद हो जाएगी। कैसे समझो, अगर आपके पास में ये कंटेनर है और इस कंटेनर के अंदर आपके पास में यहाँ पर लिक्विड है, यहाँ पर क्या है, लिक्विड है, और ये जो है मैंने जो येलो कलर से बनाया लेटर से, ये आपकी गैस है, ये आपकी बेटा क्या है, गैस है। अगर आप इसके ऊपर प्रेशर अप्लाई करते हो, जितना प्रेशर अप्लाई करोगे आपकी गैस, इसको गैस बोल देना, ठीक है, और ये आपका लिक्विड है, तो जितना ज्यादा आप गैस के ऊपर प्रेशर अप्लाई करोगे आपकी गैस लिक्विड के अंदर डिसॉल्व होती रहेगी। यस मैम, तो यानी कि यहाँ से हम एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बोल सकते हैं कि जो भी प्रेशर होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा to the solubility of gas, to the solubility of gas. सब मान रहे हैं? सब मान रहे हैं? यस मैम। बेटा आप सल्यूट को सॉल्वेंट में डिसॉल्व कर रहे हो तो बेसिकली आप कोई कॉन्सेंट्रेशन टर्म की बात कर रहे हो। यस मैम। बेटा सॉल्युबिलिटी भी एक कॉन्सेंट्रेशन टर्म है, जितना ज्यादा सल्यूट आपका डिसॉल्व होगा उतनी ज्यादा उसकी सॉल्युबिलिटी होगी, यानी कि I can say कि जो भी सॉल्युबिलिटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी to the mole fraction of solute. ये बात मानते हैं हम? यस मैम। जितनी सॉल्युबिलिटी उतना ज्यादा सल्यूट जो है वो आपके लिक्विड के अंदर डिसॉल्व हो रहा है, तो उसकी मोल फ्रैक्शन उतनी ही ज्यादा होगी। यस मैम। तो यानी कि I can say that pressure is directly proportional to the mole fraction of solute. हाँ या ना बोल सकते हैं? समझ आ रहा है? Yes ma'am, very good, clear है? हम्म, क्लियर। अब देखो बेटा, अगर ये प्रेशर जो है आप इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाते हो तो यहाँ पर एक कांस्टेंट आता है और वो कांस्टेंट होता है K H into solubility of this mole fraction of solute, और ये होता है आपका हेनरीज लॉ। बस इतना सा हेनरीज लॉ है कि यार जितना प्रेशर तुम बढ़ाओगे उतनी ज्यादा तुम्हारे सल्यूट की मोल फ्रैक्शन होगी उसके अंदर, जितना प्रेशर बढ़ाओगे उतनी ज्यादा आपकी गैस जो है वो डिसॉल्व होगी लिक्विड के अंदर और उतनी ही ज्यादा उसकी मोल फ्रैक्शन होगी। और यहाँ पर ये जो के एच होता है वो आपका हेनरीज कांस्टेंट होता है। तो क्लियर हो गया होगा यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं है। यस मैम, क्लियर, बहुत बढ़िया। वैंट हॉफ फैक्टर नहीं डिस्कस करेंगे, नहीं डिस्कस करेंगे, डोंट वरी। अब यहाँ से हेनरीज कांस्टेंट के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है जिससे एमसीक्यूज आने के सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी होती है। क्या होता है बेटा, ध्यान से सोचो, अगर आप प्रेशर को बोल रहे हो के एच इंटू मोल फ्रैक्शन, अब सोचो अगर आप बाहर दुनिया की बात करते हो तो प्रेशर तो कांस्टेंट है ना, वन एटमॉस्फेयर, यस। तो अगर कांस्टेंट प्रेशर है, अगर कांस्टेंट प्रेशर है तो बेटा हर गैस की जो के एच वैल्यू होती है वो हर गैस की अपनी इंडिविजुअल के एच वैल्यू होती है, हर गैस की अपनी एक इंडिविजुअल के एच वैल्यू है। तो सोचो अगर पी इज कांस्टेंट तो यानी कि के एच इंटू एक्स है। अब मैम बोल रही है कि ये वाली वैल्यू तो कांस्टेंट है, तो यानी कि एट कांस्टेंट प्रेशर, तो बेटा कांस्टेंट प्रेशर पे अगर के एच वैल्यू इंक्रीज हुई अगर आपकी ये वैल्यू इंक्रीज हुई और ये तो कांस्टेंट ही रहना चाहिए, इसका मतलब है कि मोल फ्रैक्शन को घटना पड़ेगा, इसका मतलब है मोल फ्रैक्शन को घटना पड़ेगा। तो जिस गैस का, जिस गैस का हेनरीज कांस्टेंट बड़ा है उसकी मोल फ्रैक्शन उतनी कम होगी, जिस गैस का हेनरीज कांस्टेंट ज्यादा है उसकी मोल फ्रैक्शन उतनी कम होगी, उसकी सॉल्युबिलिटी उतनी ही कम होगी। ये बात हमेशा याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकंड जो इंपॉर्टेंट चीज वो है, वो क्या है, आपने स्टेट्स ऑफ मैटर में एक वर्ड पढ़ा था विच इज योर ए, इसे क्या कहते थे, वैंडरवॉल कांस्टेंट बोलते थे, वैंडरवॉल कांस्टेंट था ये। यस मैम। बेटा वैंडरवॉल कांस्टेंट में जब ए इंक्रीज होता था, जब ए इंक्रीज होता था तो गैस का लिक्विफिकेशन जो होता था वो इजी हो जाता, गैस इजीली लिक्विफाई होती थी। यानी कि जिस गैस की, जिस गैस की ए वैल्यू ज्यादा वो उतना ही इजीली लिक्विफाई होगी। तो बेटा अगर गैस इजीली लिक्विफाई हो रही है तो मैं बोल सकती हूँ कि जितना ज्यादा जिस गैस का ए वैल्यू होगा उसकी सॉल्युबिलिटी उतनी ज्यादा होगी, क्योंकि वो लिक्विड में कन्वर्ट हो रही है ना। यस मैम। तो जितनी ज्यादा ए वैल्यू उतनी ज्यादा सॉल्युबिलिटी। यस मैम। तो अब मुझे बताओ, अगर सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, अगर सॉल्युबिलिटी ज्यादा है तो के एच वैल्यू क्या होगी? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। अगर सॉल्युबिलिटी ज्यादा है तो के एच वैल्यू क्या होगी? के एच वैल्यू कम हो जाएगी, के एच वैल्यू कम हो जाएगी, तो के एच वैल्यू बेटा कम हो जाती है। तो जब भी आपको कभी भी क्वेश्चन ए की टर्म्स में दे दिया जाए, गैस की ए वैल्यूज दे दे, तो आप सोच लेना यार ए ज्यादा है तो गैस इजीली लिक्विफाई होगी, तो उसकी के एच वैल्यू कम होगी, तो उसकी के एच वैल्यू कम होगी। ठीक है, क्लियर है? वेरी गुड बच्चा, बहुत ही बढ़िया। मैम प्रेशर सोल्यूशन का होता है ना बेटा, सोल्यूशन से जो ऊपर वेपर बन के जाते हैं उसका प्रेशर होता है, जिसका प्रेशर देखा, Henry's law describes quantitatively the effect of pressure, ठीक है, प्रेशर और द सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस, ठीक है, इतना समझ आया? ऑन द, ऑन है ये। KH does not depend on pressure, KH सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, वो और किसी चीज पे नहीं डिपेंड करता, ठीक है, but it depends on temperature and nature of liquid and gas, ठीक है, इतना हमें क्लियर है। ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इन सबसे आपके एमसीक्यूज बन सकते हैं, तो इसलिए ध्यान से समझना है। Next is the greater the Henry's law constant of the gas, the lesser is the solubility. हमने अभी पढ़ा था जितना ज्यादा KH होगा उतनी ज्यादा मोल, उतनी ही कम मोल फ्रैक्शन होगी। अभी ये चीज डिराइव की है। A gas with greater A value, एक ऐसी गैस जिसकी ए वैल्यू ज्यादा है, वैंडरवॉल कांस्टेंट, ए ज्यादा सॉल्युबिलिटी ज्यादा, तो KH वैल्यू कम, तो KH वैल्यू कम। अरे यार कितना आसान है, right. And more soluble it will have a lower value of Henry's constant which is KH. Perfect. When temperature increases, Henry's constant increases, क्योंकि बच्चे वो सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, तो अगर KH वैल्यू बढ़ेगी तो सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी, राइट? यस, क्लियर है सबको? क्लियर है? यस।
Then how KH is affected. बेटा जब भी टेम्परेचर बढ़ेगा तो KH की वैल्यू बढ़ती है, तो अगर KH की वैल्यू बढ़ेगी तो सॉल्युबिलिटी कम होगी, ठीक है। यस, आई होप ये सबको क्लियर हो गया होगा। यस, ठीक है, ओके ओके ओके। अब हम बढ़ेंगे आइडियल सॉल्यूशन पे। अब हम बढ़ेंगे आइडियल सॉल्यूशन पे। आइडियल सॉल्यूशन की हम बेसिक सारी चीजें कर चुके हैं। A solution that obeys the Raoult's law at any composition is known as ideal solution. ठीक है, हर एक तरह से वो फॉलो करे तो वो एक आइडियल सॉल्यूशन है। No real solution is ideal, a real solution at very high dilution can behave ideally. ठीक है, अगर आपको आइडियल सॉल्यूशन का एक ग्राफ प्लॉट करना हो तो आप उसका ग्राफ कैसे प्लॉट कर सकते हो? चलो सबसे पहले हम उसके एक ग्राफ को प्लॉट कर लेते हैं। सोचो आपके पास में एक आइडियल सोल्यूशन है and let us say mole fraction A, इधर जा रहे हो तो ma'am mole fraction of A is 1, यहाँ पर mole fraction of A is 0, यहाँ पर mole fraction of B is 1, यहाँ पर आप मोल फ्रैक्शन ऑफ बी की बात कर रहे हो, यहाँ पे mole fraction of B is 0। ठीक है, अब आपको क्या समझना है बच्चा, हमें पता है that P total is equal to P A naught X A plus P B naught X B. Raoult's law से हमें पता है, यस मैम। बेटा आप बस इतना ध्यान रखना कि अगर टोटल प्रेशर ये है और अगर आपकी मोल फ्रैक्शन 1 है तो अगर ये पूरा 1 है तो वो 0 है ना, देखो यहाँ 1 है तो ये 0 है, तो सारा का सारा जो प्रेशर होगा वो किसकी वजह से होगा, पी ए नॉट की वजह से होगा। यस मैम, तो यानी कि ये प्रेशर लेटर से ये पी ए नॉट है। सिमिलरली इस वैल्यू को इस उसी में पुट करो, अगर mole fraction of A zero हो जाएगा तो ये पूरा पार्ट जीरो हो जाएगा और बी की वैल्यू वन है तो यानी कि सारा का सारा प्रेशर जो है वो बी की वजह से हो जाएगा। तो लेट अस से ये पी बी नॉट है, ये पी बी नॉट है, राइट। अब आप क्या करो, इन दोनों को ज्वाइन कर दो, इन दोनों को ज्वाइन कर दो, राइट। तो ये बेटा आपका ग्राफ बन गया। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो, इसको कनेक्ट कर दो ऐसे, तो ये आपको क्या दे रहा है, P total which is equal to P A plus P B, और ये वाला प्लॉट क्या दे रहा है ma'am, P A is equal to P A naught X A, और ये वाला प्लॉट क्या दे रहा है, P B is equal to P B naught X B. Clear है? क्लियर है बच्चे? यस, वो टेबल भी इंपॉर्टेंट है, यस बच्चे, ठीक है, okay. Next, next thermodynamic conditions बच्चे आपको इनकी पता होनी चाहिए। थर्मोडायनेमिक कंडीशंस क्या है, delta H mixing should be zero. Yes, जब दोनों की कंडीशंस, जब दोनों के फोर्स ऑफ इंटरेक्शन इक्वल होंगे, लेट अस से आपका ए ए जो है वो बी बी के साथ मिक्स होकर आपको दे रहा है ए बी, राइट। अब सोचो, अब सोचो ये बॉन्ड्स बनाने में, ये बॉन्ड्स बनाने में कुछ एनर्जी दी गई थी, है ना? यस मैम। और अगर उतनी ही एनर्जी ये बॉन्ड को तोड़ने में लग जाए, सॉरी ये बॉन्ड तोड़ने में कुछ एनर्जी दी गई थी, तो जब ए और बी का बॉन्ड बनेगा तो कुछ एनर्जी रिलीज होगी। यस मैम। अगर ये सारी की सारी एनर्जीज इक्वल हैं, अगर ये सारी की सारी एनर्जीज इक्वल हैं तो बेटा डेल्टा एच मिक्सिंग जीरो होगा। यस, तो यहाँ पर आपके पास लिखा हुआ है the energy absorbed when solvent solvent bonds and solute solute bonds are broken is exactly equal to the energy released when the solute solvent bond is formed. ठीक है, यस, क्लियर है, perfect, yes. Applications of Henry's law, बच्चे एप्लीकेशंस ऑफ हेनरीज लॉ में मैंने आपको बता दिया किस किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, यस। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। डेल्टा वी मिक्सिंग जीरो होगा। यस मैम बेटा, जो अगर इसकी वी वॉल्यूम है और इसकी भी वी वॉल्यूम है तो फाइनली जब आप उनको मिक्स कर दोगे तो भी तो टू वी वॉल्यूम आएगी, और ये जो वी वॉल्यूम वी वॉल्यूम है ये टू वी वॉल्यूम आएगी, यानी कि टोटल वॉल्यूम जो है वो आपकी डेल्टा वी मिक्सिंग जीरो होगा, इक्वल होगी ना, इधर भी टू वी है इधर भी टू वी है। यस मैम, तो यहाँ पर यही लिखा है, since intermolecular attraction does not change after mixing volume remains same. ठीक है, यस परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं, डेल्टा एस मिक्सिंग। बेटा डेल्टा एस मिक्सिंग जो होता है वो मेजर होता है एंट्रोपी का, that is the measure of randomness. कितना रैंडमनेस है। अब आपने एक बॉल लिया, आपने एक कंटेनर लिया जिसमें सारी व्हाइट बॉल्स थी, तो आप हाथ डाल के कोई भी बॉल निकालो व्हाइट ही आएगी। सिमिलरली अगर आपने कोई कंटेनर लिया जिसमें सारी की सारी येलो बॉल्स हैं, तो यार हाथ डालो येलो ही बॉल आएगी, तो कोई रैंडमनेस है। लेकिन अगर आपने ए और बी बॉल्स को मिक्स कर दिया, यहां पर मिक्स कर दिया है, और अब अगर आप इसमें से हाथ डालकर निकालोगे तो रैंडमनेस है, येलो भी आ सकती है व्हाइट भी आ सकती है। तो हमेशा हमेशा मिक्सचर की रैंडमनेस जो होती है वो पॉजिटिव ही होती है। It is always more than zero, it is always more than zero. ठीक है, yes. Ideal mixing is spontaneous process, तो यहां से हमें क्लियर हो गया। अब बेटा डेविएशन आएगी राउल्ट्स लॉ से। अब अगर आप डेविएशन की बात करते हो तो दो तरह की डेविएशंस हो सकती हैं, या तो पॉजिटिव डेविएशन होगी या नेगेटिव डेविएशन होगी। पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशंस कैसे होंगी मैम? या तो पॉजिटिव डेविएशन होगी, फटाफट कर देंगे इसको, या तो पॉजिटिव डेविएशन होगी या फिर बच्चे नेगेटिव डेविएशन होगी। अब इसको कैसे समझेंगे, सोचो अगर मैंने A A plus B B forces use की और आपको टू ए बी फोर्सेस मिल रही हैं, सोचो कि अगर आपकी बाद वाली फोर्सेस वीक हैं, अगर आपकी बाद वाली फोर्सेस वीक हैं, तो जो आपने राउल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग प्रेशर अज्यूम किया था उससे तो ज्यादा ही प्रेशर आएगा ना। यस मैम, तो यानी कि इस केस में बेटा, इस केस में क्या होता है कि आपका जो पी टोटल डैश जो बाद में कैलकुलेट होता है वो हमेशा आपके पी टोटल से ज्यादा होता है, दैट इज राउल्ट्स लॉ से प्रेशर ज्यादा होता है। सिमिलरली नेगेटिव डेविएशन कब आती है, जब आप ए ए plus B B जो है वो आपको टू ए बी दे। और अगर बाद वाली इंटरेक्शंस स्ट्रॉन्गर हैं, ज्यादा स्ट्रांगली उन्होंने अपने आप को पकड़ रखा है, तो वेपर प्रेशर उतना नहीं बन पाएगा, तो राउल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग जो प्रेशर आपका आना चाहिए उससे कम प्रेशर आता है। तो इसलिए यहाँ पर जो पी टी डैश होता है वो लेस होता है देन पी टी, ठीक है। और इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, हम इसीलिए इसको क्या कहते हैं बेटा, अभी स्टार्ट हो जाएगा थोड़ी देर के बाद में, ठीक है, ओके, तो इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, नेगेटिव डेविएशन कहते हैं। ओके, बहुत बढ़िया बच्चा, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो पॉजिटिव डेविएशन और नेगेटिव डेविएशन के बारे में कुछ पॉइंट्स हैं जिनको फटाफट रीड कर लेते हैं। If one component shows positive deviation, then the other component is also supposed to show a positive deviation. Okay, ma'am, perfect. आगे देखो बेटा, if the solute solvent interactions after mixing decreases, अगर बाद में फोर्स ऑफ इंटरेक्शन कम हो गई, अगर कम इंटरेक्शंस हो गई तो भैया प्रेशर बढ़ जाएगा, और जब प्रेशर बढ़ जाएगा तो मैम वो पॉजिटिव डेविएशन होगी, ठीक है। तो ये पॉइंट यहाँ लिखा है। नेक्स्ट क्या लिखा है, the energy absorb to break the solvent solvent. अब अगर आप एनर्जीज की बात करते हो तो बेटा पॉजिटिव डेविएशन में हमेशा डेल्टा एच जो होगा वो पॉजिटिव होगा, और जो आपका डेल्टा वी मिक्सिंग होगा, डेल्टा वी मिक्सिंग बेटा वो भी पॉजिटिव होगा, और एंट्रोपी तो मैम हमेशा ही पॉजिटिव होती है। तो आपको ये चीज याद रखनी है, पॉजिटिव डेविएशन में delta H mixing positive, delta V mixing positive, entropy change जो होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास में इसके एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं, यहाँ पर आपके पास इसके सारे एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं। You have to go three through these examples and जो एनसीईआरटी में है। क्लियर। सिमिलरली अगर आप नेगेटिव डेविएशन की बात करते हो, ग्राफ प्लॉट कर लेते हैं बेटा। ग्राफ जो होता है वो कुछ इसी तरीके से होता है। यहाँ पर आपका एक्स ए जो होता है वो वन होता है, एक्स बी जो होता है वो जीरो होता है। X A is equal to zero ma'am, X B is equal to one. ये पी ए नॉट, ये आपका पी बी नॉट। जब आप प्लॉट करते हो तो आइडियल गैस के अकॉर्डिंग तो मैम प्लॉट ये होना चाहिए था, लेकिन अगर आप पॉजिटिव डेविएशन बोल रहे हो तो प्रेशर ज्यादा है मैम, तो जो प्रेशर होगा बेटा वो कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। तो आई थिंक अब आपको ग्राफ में कोई डाउट नहीं है, क्लियर है? यस, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट नेगेटिव डेविएशन बच्चे, नेगेटिव डेविएशन भी एग्जैक्टली उसी की तरह है, हमें याद है जब अगर आप इसके नेगेटिव डेविएशन की बात करते हो तो डेल्टा एच जो होता है वो नेगेटिव होता है मिक्सिंग वाला, डेल्टा वी जो होता है मिक्सिंग वाला वो भी नेगेटिव होता है, और जो आपका एंट्रोपी होता है वो हमेशा मोर देन जीरो होता है, ठीक है। क्लियर है? बहुत बढ़िया। इसके एग्जाम्पल्स हैं, you can go through them, perfect. ठीक है मैम, ये वाली चीज तो हमें क्लियर हो गई है, एग्जाम्पल्स हमें क्लियर हो गए हैं। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं बच्चे, अब हम पढ़ने वाले हैं elevation in boiling point. Very very important topic which is elevation in boiling point, ठीक है।
क्लियर है मैम? इजी है ये तो, बहुत इजी है बच्चा, बहुत इजी है, सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझना है, राइट? यस, ओके। अगर फास्ट नहीं कराएँगे तो कैसे रिवीजन होगा, राइट? ओके, बहुत बढ़िया। सारे एग्जाम्पल्स करेंगे बच्चे, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स भी करेंगे, लेकिन कल जितनी भी प्रैक्टिस होगी वो कल के सेशन में होगी। अब अगर आप एलिवेशन एंड बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हो तो इसके लिए आपको सबसे पहले समझना है कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है। व्हाट इज बॉइलिंग पॉइंट, इसको समझते हैं बच्चे। अगर आप बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हो तो मैम बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? जब बेटा आपका जो सैचुरेटेड वेपर फेज, जो हमने वेपर प्रेशर पढ़ा था, जब आपका वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाता है, जब आपका वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाता है तो फिर उस टेम्परेचर को कहा जाता है बॉइलिंग पॉइंट। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हुआ? The temperature at which the vapour pressure of the container is equal to the atmospheric pressure, right? तो आप टेम्परेचर बढ़ाओगे बढ़ाओगे बढ़ाओगे, वेपर प्रेशर बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, एक ऐसा पॉइंट आएगा जब आपका कंटेनर का वेपर प्रेशर बाहर के प्रेशर के इक्वल हो जाएगा और उस टेम्परेचर को बॉइलिंग पॉइंट कहा जाता है। ये बात सबको समझ आ रही है? आई होप ये प्रोसेस सबको समझ आ गया कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है। यस मैम। तो बेटा अब अगर आप एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहे हो तो आपको क्या कंसिडर करना है? लेट अस से मैंने एक कंटेनर लिया ए, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ प्योर ए था, ठीक है। तो मैम इसका पी ए नॉट प्रेशर था एंड हमने कोई इसको हीट करना शुरू किया, तो लेट अस से कि इसका जो बॉइलिंग पॉइंट था वो टीबी नॉट आ गया। तो टीबी नॉट क्या है? प्योर ए का vapour boiling point, pure A का बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। क्लियर है? यस मैम, समझ आ रहा है? यस मैम, ठीक है। एजियोट्रोप्स बच्चे नहीं है आपके सिलेबस में, so don't worry, azeotrope is out of your syllabus, इसलिए हम एजियोट्रोप्स नहीं डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। यस, तो यहाँ से आप बोल दोगे कि मैम बॉइलिंग पॉइंट जो प्योर ए का है वो टीबी नॉट है, ठीक है बच्चा, यहाँ तक क्लियर है। अब अगर मैं बोलूं कि इसके अंदर आपने क्या किया, कोई नॉन वोलेटाइल सल्यूट ऐड कर दिया, नॉन वोलेटाइल सल्यूट ऐड कर दिया, तो अगर आप कोई नॉन वोलेटाइल सल्यूट ऐड कर दोगे तो यानी कि वेपर प्रेशर को बढ़ने में ज्यादा टाइम लगेगा। ये बात समझ रहे हो कि वेपर प्रेशर बढ़ने में ज्यादा टाइम लगेगा, क्यों? क्योंकि इस बार ए के साथ साथ में, ए के साथ साथ में बेटा बी भी प्रेजेंट है, तो वो उसके वेपर प्रेशर को बढ़ने में हिंड्रेंस कॉज करेगा। हाँ मैम, तो यानी कि आपको ज्यादा टेम्परेचर बड़ा करना पड़ेगा, ज्यादा टेम्परेचर बड़ा करना पड़ेगा ताकि अंदर का प्रेशर जो है वो बाहर के प्रेशर के इक्वल हो। यानी कि आप यहाँ से क्या कह सकते हो कि अगर ये टीबी जो है ये बॉइलिंग पॉइंट है सोल्यूशन का, तो बेटा जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि टीबी और टीबी नॉट में से कौन सा टेम्परेचर ज्यादा होगा। टीबी और टीबी नॉट में से कौन सा टेम्परेचर ज्यादा होगा, जल्दी से सोच के बताओ कौन सा टेम्परेचर ज्यादा होगा। चलो देखते हैं कौन सा टेम्परेचर ज्यादा होगा।
ठीक है, कौन सा टेम्परेचर ज्यादा होगा देखते हैं। यस, तो अगर हम यहाँ पर देखें तो हम बोलेंगे मैम जो टीबी टेम्परेचर है वो टीबी नॉट से ज्यादा होगा। क्यों ज्यादा होगा बेटा? क्योंकि बाहर का प्रेशर तो कांस्टेंट है। अब अगर आप यहाँ पर देखो तो ए का सारा का सारा ए था तो भैया ए पूरा का पूरा वेपर प्रेशर बना लेगा और वो बाहर वाले के टेम्परेचर के प्रेशर के इक्वल हो जाएगा कुछ टी टेम्परेचर पे। लेकिन अगर मैं यहाँ पे देखूं तो मेरे पास ए के साथ साथ में बी है और जो बी है वो नॉन वोलेटाइल है, तो वो ए को वेपर बनाने में हिंड्रेंस कॉज करेगा। तो यानी कि आपको ज्यादा टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा तब जाकर अंदर वाला प्रेशर बाहर वाले प्रेशर के इक्वल होगा। और इसीलिए बेटा आप, आपका जो सोल्यूशन का टीबी होता है दैट इज बॉइलिंग पॉइंट होता है वो ज्यादा होता है देन दी टीबी नॉट, और इसीलिए आप बोलते हो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, इसीलिए आप बोलते हो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। अब जितना ज्यादा नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालोगे उतना ज्यादा डिफरेंस आएगा। यस मैम, जितना ज्यादा नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला उतना ज्यादा डिफरेंस आया। यानी कि हम क्या कह सकते हैं, यानी कि हम क्या कह सकते हैं that delta TB is directly proportional to the molality of your solute. जो आपका सॉल्यूट है वो कितना ज्यादा है उसी के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा elevation in boiling point. Yes ma'am, तो इसलिए इसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलालिटी बोला जाता है एंड इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाया जाता है गिवन एज के बी इंटू एम, जहां पर बेटा के बी क्या होता है आपका molal elevation constant, molal elevation constant, ठीक है। और अगर आप इसका एक और नाम बोलो तो वो होता है एब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट, एब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट, ठीक है, क्लियर है। तो इसी को आपके पास में डिफरेंट डिफरेंट solutions के लिए केबी की वैल्यू अलग-अलग आती है और हम इस एक्सप्रेशन को न्यूमेरिकल्स में यूज करते हैं, इसी एक्सप्रेशन को हम न्यूमेरिकल्स में यूज करते हैं, राइट। एलिवेशन का मतलब होता है बेटा बड़ा होना, तो अगर आप सोल्यूशन की बात करोगे तो टेम्परेचर और ज्यादा, बॉइलिंग पॉइंट और ज्यादा बड़ा होगा, तो मैम एलिवेशन हुआ है तो दोनों के बीच का डिफरेंस भी बढ़ता रहेगा। तो वो किस पे डिपेंड करता है कि आप कितना नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल रहे हो, दैट इज कितनी मोलालिटी है। क्लियर है? Yes ma'am, perfect perfect. Break मिलेगा, अभी ब्रेक मिलेगा, दो मिनट रुको यार, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब अगर आप एलिवेशन बॉइलिंग पॉइंट की थ्योरी पढ़ना चाहते हो तो यहाँ पर आपके पास में थ्योरी है, boiling point takes place from liquid and boiling point is given by of pure liquid when external pressure is constant, ठीक है। Yes, the whole liquid is completely converted to vapour and the temperature remains constant under a constant external pressure. Constant external pressure में वेपर प्रेशर आपका कांस्टेंट रहेगा। क्लियर है?
ठीक है, क्लियर? यस, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अब हम बात करते हैं डिप्रेशन एंड फ्रीजिंग पॉइंट की। तो बिल्कुल जैसे आपका एलिवेशन एंड बॉइलिंग पॉइंट हुआ, सेम उसी तरह से डिप्रेशन एंड फ्रीजिंग पॉइंट होगा। तो फ्रीजिंग पॉइंट में डिप्रेशन कैसे आएगा? जैसे कि अगर आप बात करो तो टी एफ जो होगा, लेट अस से ये फ्रीजिंग पॉइंट है सोल्यूशन का, T F is freezing point of solution, और जो टी एफ नॉट है वो क्या है बेटा, फ्रीजिंग पॉइंट है of pure solvent, pure solvent. तो बेटा इसमें हमेशा होता है डिप्रेशन, हमेशा आपका फ्रीजिंग पॉइंट कम होता है, यानी कि we will say that T F naught minus T F जो होगा वो आपका डेल्टा टी एफ होगा। Yes ma'am, and this is again directly proportional to the molality of the solution. It is directly proportional to the molality of the solution. ठीक है, yes, azeotropes is out of syllabus बच्चे। तो डेल्टा टी एफ जो होगा that will be equal to K F into M. यहाँ पर के एफ जो होता है वो आपका प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट होता है, और बेटा इस के एफ को बोला जाता है मोलल, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट। क्या कहा जाता है? डिप्रेशन कांस्टेंट। ठीक है, और इसको एक और नाम से जाना जाता है which is molar depression constant और क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। और ये जो कांस्टेंट होता है वो हर सोल्यूशन के लिए अलग होता है एंड ये आपको वैल्यू क्वेश्चंस में दी होती है, राइट। तो याद नहीं करनी है, डोंट वरी। क्लियर है? यस। वाई नॉट मोलारिटी? बेटा वो अलग-अलग टर्म्स यूज किए जा सकते हैं, यहां पर मोलालिटी यूज किया जाता है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यस, ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब हम लास्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पे आ गए हैं which is your osmotic pressure. Last colligative property is your osmotic pressure. बच्चा इसको ध्यान से समझो, इसको ध्यान से समझो क्या होता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में, ऑस्मोटिक प्रेशर में। अब आपको यहाँ पर क्या समझना है, इमेजिन करो, इमेजिन करो कि आपके पास में एक कंटेनर है, एक कंटेनर है जिसको आपने किसी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से क्या कर दिया है, सेपरेट कर दिया है। तो यहां पर आपकी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, तो मैम हम इसको कह सकते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। ठीक है, अब सबसे पहले तो मुझे ये जानना है ना कि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती क्या है। बेटा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन बड़ी सिलेक्टिव होती है। जैसे आप बहुत सिलेक्टिव हो ना दोस्त बनाने में, यार ये मेरा दोस्त बन सकता है, ये मेरा दोस्त नहीं बन सकता, सेम उसी तरह से सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन भी बहुत सिलेक्टिव होती है। अब वो क्या करती है, वो सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को अपने अंदर से जाने देती है और सल्यूट मॉलिक्यूल्स को अपने अंदर से नहीं जाने देती, मना कर देती है कि नहीं जा सकते हो। ठीक है, तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन क्या है, बहुत सिलेक्टिव है, सिर्फ सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को जाने देगी, सल्यूट मॉलिक्यूल्स को नहीं जाने देगी। तो लेट अस से यहां पर आपके पास में प्योर ए था और यहां पर आपके पास में ए प्लस बी सोल्यूशन था और इसके अंदर बी जो है वो नॉन वोलेटाइल है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, इतना क्लियर है? यस मैम। अब क्या होगा बेटा, नॉन आइडियल सोल्यूशन अभी तो किया, पॉजिटिव डेविएशन नेगेटिव डेविएशन, बस वो उतना ही आएगा, सिर्फ उतना ही आएगा, ठीक है, यस। अब देखो अगर आप इसकी बात करते हो तो मैम सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन तो हमें समझ आ गई। अब होता क्या है, हमेशा हायर वॉल्यूम से कम वाली जगह पे चीजें जाती हैं, यानी कि अगर आप यहाँ पर देखो तो प्योर ए ज्यादा कहाँ है, इधर है, सोल्यूशन में तो कम है। यस मैम, तो क्या करेगा बेटा, मूवमेंट ऐसे होती है, मूवमेंट कैसे होती है, ऐसे होती है। तो आपका जो प्योर ए है ना वो इस साइड जाने की कोशिश करता है। जब वो इस साइड जाने की कोशिश करता है तो वो कुछ प्रेशर एग्जर्ट करता है। तो जब आपका सॉल्वेंट ए बी, अ, सोल्यूशन की साइड जाता है तो वो कुछ प्रेशर एग्जर्ट करता है और उस प्रेशर को कहा जाता है ऑस्मोटिक प्रेशर। तो जब एक प्योर ए सोल्यूशन की साइड मूव करता है through the semi-permeable membrane, it is, it exerts a pressure and that pressure is known as osmotic pressure. पहली डेफिनेशन। सेकंड डेफिनेशन क्या होती है कि अगर आप यहाँ पर, अगर आप यहाँ पर कुछ पी प्रेशर अप्लाई करना शुरू कर दो। अब देखो यहाँ से प्रेशर अप्लाई हो रहा था मैम, इधर से प्रेशर अप्लाई हो रहा था बेटा, अगर आप ऑपोजिट डायरेक्शन से भी कोई प्रेशर एग्जर्ट करना शुरू कर दो तो क्या होगा, ऑपोजिट डायरेक्शन से जब आप प्रेशर एग्जर्ट करना शुरू करोगे तो क्या होगा, वो प्रेशर रुक जाएगा। अगर आप ऐसे भाग रहे हो और आपके ऑपोजिट में कोई प्रेशर लगाए तो आप रुक जाओगे ना, बिल्कुल सेम उसी तरह से इस फ्लो को रोकने के लिए जो आप पी प्रेशर लगाओ वो प्रेशर किसके इक्वल होगा मैम, वो इस प्रेशर के इक्वल होगा जो ये लगा रहा है, और उसको भी ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं। तो हम क्या एक और डेफिनेशन कह सकते हैं, the pressure exerted from this side to stop the movement of the pure solvent is known as osmotic pressure. बात तो दोनों सेम है, चाहे आप यहाँ से जो प्रेशर एग्जर्ट कर रहे हैं उसको ऑस्मोटिक प्रेशर कह दो, या फिर कह दो कि ऑपोजिट साइड से उसको रोकने के लिए जो प्रेशर लगाया जाता है उसको भी ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं। वैल्यू तो दोनों सेम है ना, यस मैम। तो यानी कि हमें ऑस्मोटिक प्रेशर की बेसिक डेफिनेशन समझ आ गई, ठीक है, बेसिक डेफिनेशन समझ आ गई, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है ना, बहुत बढ़िया। रिवर्स ऑस्मोसिस पढ़ेंगे बेटा, अभी तक ऑस्मोटिक प्रेशर समझ आया। अब ऑस्मोटिक प्रेशर कैलकुलेट कैसे किया जाता है बेटा, it is represented by pi. Osmotic pressure is represented by pi and osmotic pressure is equal to जो भी आपके सोल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन है दैट इनटू आर इनटू टी। तो ये आपका ऑस्मोटिक प्रेशर होता है। तो ये क्या होता है आपका ऑस्मोटिक प्रेशर होता है। क्लियर? Yes, perfect. तो when membrane is permeable to solvent particle but impermeable to the solute particles, they are called semi-permeable membrane. Solvent can pass through the solute, can't. Solute नहीं पास कर सकता, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है। नेक्स्ट इज ऑस्मोसिस। बेटा पूरा का पूरा ऑस्मोसिस प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया। जो मूवमेंट होती है प्योर सॉल्वेंट से सोल्यूशन की साइड, उस प्रोसेस को ऑस्मोसिस कहा जाता है और उसमें जो प्रेशर एग्जर्ट होता है उसे ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं। ठीक है, तो पढ़ लो, movement of solvent molecules through the semi permeable membrane from the pure solvent side to the solution side from less concentration to more concentration is known as osmosis. ठीक है, osmotic pressure is the hydrostatic pressure. ये बेटा यहाँ पर आपकी डेफिनेशन है जो हम पढ़ चुके हैं, right? Yes, pi is equal to CRT. क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल सही। Ma'am movement of solvent molecule from region of lower, yes बेटा बिल्कुल सही डेफिनेशन है, बिल्कुल सही। Osmotic pressure is the hydrostatic pressure built up on the solution side due to the osmosis from pure solvent side to the solution side, right? Yes. A concentration, concentrated solution containing non-volatile solute will have a greater osmotic pressure but lower vapor pressure. I hope यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं ऑल्टरनेटिव डेफिनेशन। बेटा अगर आपको उस प्रेशर को रोकना है तो जो प्रेशर लगाओगे उसको भी ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं। तो ये आपके सामने उसकी ऑस्मोटिक प्रेशर की डेफिनेशन आ गई। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है, मैंने आपको यहाँ पर अभी बताया, यहाँ पर हमने ये पढ़ा कि ऑस्मोसिस क्या होता है। अगर मैं चाहती हूं कि सोल्यूशन से इस साइड मूवमेंट होने लग जाए, सोल्यूशन से प्योर सॉल्वेंट की साइड मूवमेंट होने लग जाए, तो क्या करो, ये जो आप यहाँ पे प्रेशर अप्लाई कर रहे हो इसको और ज्यादा बढ़ा दो। यहां रुके, अब आप इसको और बढ़ा दो तो इस साइड मूवमेंट होने लगेगी। यस मैम। तो जब आपका पी प्रेशर जो होता है वो आपके ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा हो जाए तो क्या होगा मैम, सोल्यूशन की साइड से प्योर सॉल्वेंट की साइड मूवमेंट होगा और सल्यूट तो नहीं मूव करेगा क्योंकि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन सल्यूट को नहीं जाने देती, वो सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट को जाने देती है। तो इसलिए इस साइड क्या मूव करेगा, सिर्फ और सिर्फ आपका सॉल्वेंट मूव करेगा। तो इस प्रोसेस को बेटा कहा जाता है रिवर्स ऑस्मोसिस। इसको क्या कहा जाता है, रिवर्स ऑस्मोसिस। और जो हम पानी पीते हैं, जो हम आरओ यूज करते हैं, वो आरओ में यही प्रोसेस यूज किया जाता है। क्या किया जाता है, जो भी ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, ये जो पी प्रेशर होता है, इससे ज्यादा प्रेशर अप्लाई कर दो, यानी कि ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा प्रेशर अप्लाई कर दो। ज्यादा प्रेशर अप्लाई करते ही सोल्यूशन की साइड से सॉल्वेंट की साइड मूवमेंट होने लगता है और सारा का सारा जो सल्यूट होता है, जो आपके अनवांटेड पार्टिकल्स होते हैं प्योर पानी में, वो रह जाते हैं। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन उसे नहीं जाने देती और प्योर पानी को जाने देती है, और इस वजह से आपको प्योर वाटर मिलता है। ठीक है, तो इस प्रोसेस को रिवर्स ऑस्मोसिस कहते हैं। क्लियर हुआ रिवर्स ऑस्मोसिस? यस बच्चे, रिवर्स ऑस्मोसिस क्लियर हुआ, बहुत बढ़िया। तो अब एक डेफिनेशन पढ़ लो यार रिवर्स ऑस्मोसिस की। If the pressure applied on the solution side, जो आपका सोल्यूशन साइड है उस पर प्रेशर अप्लाई किया गया है, दैट इज ग्रेटर, वो ज्यादा है than the osmotic pressure of the solution, the solvent will flow from the solution side to the solute, uh, solvent side. Yes ma'am, to the pure solvent side, and it is known as reverse osmosis. अब कई बार क्या होगा, क्लियर है मैम, व्हाट इज नॉर्मेलिटी? बेटा नॉर्मेलिटी जो होता है वो आप मोल वाला जो चैप्टर है ना उसमें पढ़ते हो, मोल वाले चैप्टर में पढ़ते हो, ठीक है।
आगे देखो, अब अगर बेटा कभी ऐसा हो जाए कि मैम दोनों ही solutions आपने ऐसे ले लिए, आपने दोनों ही solutions ऐसे ले लिए कि यहाँ पर भी प्रेशर जो है ऑस्मोटिक प्रेशर पाई वन है और यहाँ पे भी ऑस्मोटिक प्रेशर पाई टू है और दोनों सेम है, तो बेटा ऐसे केस में ऐसे solutions को कहा जाता है आइसोटोनिक solutions. तो आइसोटोनिक solutions वो solutions होते हैं जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर एकदम इक्वल होता है। ठीक है, यस बच्चे, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। और इसके साथ हम हमारे सेशन के एंड पर आ चुके हैं और इसके साथ हम हमारे solutions चैप्टर के एंड पर आ चुके हैं। तो एक बार मुझे बता दीजिए कि आपको कैसा लगा, solutions समझ आया? आई होप सारे Concepts क्लियर हुए हैं, क्योंकि कल हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो जितने भी Concepts हमने आज डिस्कस किए हैं इन्हीं को यूज करके हम कल क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो you have to go through each and every concept very well. ठीक है, यस बच्चे, क्लियर है, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, यस। तो बच्चे पाठशाला में अब बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको चाहिए कि यार हम सेंटर पर जाकर पढ़ें, घर पे कंसंट्रेशन नहीं बन पाता। तो अब जब जेई की तैयारी करनी है, बोर्ड एग्जाम हो जाएँगे, जेई की तैयारी करनी है, तो आप पाठशाला का क्रैश कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। It is coming very soon. अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। मजा आया? देखो यार मुझे तो बहुत मजा आया।